Very good morning dear aspirants, welcome to Adda247. This is your mentor Saurabh Singh. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी ज़बरदस्त चल रही होगी। एक बार फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए कि मैं आपको विजिबल हूं और ऑडिबल भी हूं। जल्दी से, बी क्विक। जी हाँ, ओके। सो ऑफ कोर्स कल के सेशन में थोड़ा सा पंगा हो गया था। आई होप अब सब कुछ ठीक होगा। आई एम विजिबल ना? फटाफट बता दो। ओके, तो आ, कल थोड़ा सा इशू हुआ था, इसमें कोई शक नहीं है, और लेकिन मैंने फिर से क्लास लिया था। मैंने आ, कल जब पावर कट वाली सिचुएशन आई थी उसके बाद मैंने 11 कहीं ना कहीं 20 के आसपास फिर से सेशन स्टार्ट किया था, 11 20, 25 के आसपास। और फिर मैंने कल बेसिक जो हमने बेसिक टाइप जो क्वेश्चन होते हैं इनइक्वलिटी के, उसको मैंने डिस्कस किया था। ऑफ कोर्स बहुत सारे बच्चे जुड़ नहीं पाए थे आ, क्योंकि उनको लगा था कि सेशन नहीं हो पाएगा। आपने 10 से 12 मिनट इंतजार किया मेरा और फिर आप ज्वाइन नहीं कर पाए, कोई इशू नहीं है। सो, आज के सेशन में ऑफकोर्स आज इनइक्वलिटी का आज क्या पढ़ने वाले हैं अपन, इनइक्वलिटी पढ़ने वाले हैं और इनइक्वलिटी का आज डे 3 है। लेकिन आज भी हम लोग क्या करने वाले हैं, आज हम लोग दोनों क्वेश्चन करेंगे। आज हम लोग दोनों ही टाइप के सवाल करने वाले हैं सेशन में, मतलब कि सिंपल इनइक्वलिटी के सवाल भी करेंगे, साथ ही साथ अपन coded inequality के सवाल भी करेंगे। और दोनों ही सवालों को सॉल्व करने का जो तरीका होगा हमारा वो होगा बिल्कुल विदाउट पेन, मतलब कि हम कलम का इस्तेमाल नहीं करना सीखेंगे। ऐसा कुछ सीखेंगे, ऐसा कोई अप्रोच डेवलप करेंगे अपन जिससे हमें आराम से सहूलियत से सॉल्व कर पाए और कॉन्फिडेंट भी रहें। ठीक है, कल मैंने ऑफकोर्स एक अप्रोच सिखाया था और जिस अप्रोच के तहत कुछ बच्चे तो सीखे, कुछ बच्चे समझ नहीं पाए। ऑफकोर्स इसका रीजन बहुत सारा हो सकता है। एक तो मेरा मूड खराब हो चुका था, उसके बाद भी मैंने पढ़ाया, कोई बात नहीं है। लेकिन हाँ, आज कोई तकलीफ नहीं होने वाली, आज सबको जबरदस्त समझ में आने वाला है। ठीक है, हाँ जी, चलिए। So let's move forward towards the agenda of the session. Of course revision करेंगे हम लोग किसका, मैजिक बॉक्स का रिवीजन करने वाले हैं और नॉन coded इनइक्वलिटी डिस्कस करेंगे। ऑफ कोर्स जो सिंपल वाले इनइक्वलिटी क्वेश्चंस होते हैं उसको भी डिस्कस करने वाले हैं अपन, और साथ ही साथ coded इनइक्वलिटी भी डिस्कस करने वाले हैं। तो बिल्कुल जुड़े रहिए, जबरदस्त सेशन होगा, जितना मतलब कि जितना आप एक्सपेक्ट किए होंगे उससे ज्यादा बढ़िया सेशन होगा ये वाला। तो फटाफट से सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे अभी नहीं जुड़े पाए हैं। तो जल्दी से सेशन को शेयर और लाइक कीजिए, और जिन बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है सेशन को उनको लाइक करना बनता है। जितने लाइव वॉचिंग होंगे उतने लाइक कम से कम होने चाहिए सेशन में, इस बात का ख्याल रखिए, बिकॉज आपका मे आई कम इन से बेहतर है कि आप यहाँ पे लाइक कर दें। चलिए इसी बात के साथ शुरू करते हैं। अगला जो स्लाइड है उसमें क्या डिस्कशन है, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन मैंने कल भी डिस्कस किया था, किस किस तरह के सवालों पर चर्चा होगी हमारे आने वाले सेशंस में। मतलब कि आज हम लोग सिंपल इनइक्वलिटी के सवाल आज भी डिस्कस करेंगे थोड़े से, और कोडेड भी डिस्कस करेंगे ऑफकोर्स, बिकॉज आज का जो दिन था वो कोडेड का ही दिन था। लेकिन मैं प्लान था कि हम लोग कल सिंपल इनइक्वलिटी के सवाल पे अपनी पकड़ बना लेंगे और उसके बाद अपन कोडेड पे आज चलेंगे, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं है, इसको अपन डिस्कस करेंगे और फिर कोडेड भी डिस्कस करेंगे।
अब आने वाले सेशन मतलब कल के सेशन में क्या करेंगे अपन, कोडेड भी कुछ डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ कुछ हम लोग कन्वर्टेड सिंबल्स वाले सवाल भी डिस्कस करेंगे। कन्वर्टेड सिंबल मतलब क्या हो गया, नॉट ग्रेटर नॉट लेस ऐसे वाले सवाल, not greater equal not less equal ऐसे वाले सिंबल्स का इस्तेमाल, नॉट इक्वल टू ऐसे वाले सिंबल्स पे आधारित सवाल को हम लोग कल डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट सेशन में अपन क्या करेंगे, reverse syllogism sorry reverse inequality discuss करने वाले हैं। उसके बाद conditional and filling the blanks discuss करने वाले हैं। तो ये पूरी पूरी आपकी स्ट्रेटेजी है इस चैप्टर के सवालों को डिस्कस करने का, ठीक है। चलिए वेरी गुड मॉर्निंग सभी को, वेरी गुड मॉर्निंग। चलिए ठीक है, अभी मैं सबका नाम नहीं ले सकता, ठीक है, चलो मूव करते हैं। एक बार फटाफट समझते हैं कि मैजिक बॉक्स आखिर होता क्या है। मतलब कि अगर बताया गया है कि कोई मैजिक बॉक्स जैसे नाम है और नाम ही है यहाँ पे मैजिक बॉक्स, मैजिक मतलब क्या होता है, जादू, मतलब कुछ ना कुछ जादू तो होगा इस बॉक्स में। इस बॉक्स में जादू ये है कि ये बॉक्स आपको सिंपल इनइक्वलिटी में तो हेल्प करता ही करता है, लेकिन जितना हेल्प आपको ये सिंपल इनइक्वलिटी में करेगा उससे कई गुना ज्यादा हेल्प आपको ये coded इनइक्वलिटी में करने वाला है, ठीक है। जितना हेल्प ये आपको सिंपल इनइक्वलिटी के सवालों को सॉल्व करने में करेगा उससे कई गुना ज्यादा हेल्प आपको ये करेगा coded इनइक्वलिटी के सवालों को सॉल्व करने में। अब आपने बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसको यूज करते हैं और यहाँ पे फिर सिंबल भी लिखते हैं। मैं क्यों क्यों लिखना है भाई, आपको क्या करना है, इस इस जो मैजिक बॉक्स आपको नजर आ रही है फिलहाल, इसको पांच मिनट में रिवाइज करते हैं अपन। इस बॉक्स में जो जिस जो जो भी सिंबल हमने जहां पे प्लेस किया है, बस आपको उन सिंबल्स को वहीं पे जिंदगी भर के लिए याद रख लेना है कि भाई साहब ये सिंबल तो यहीं होता है, मतलब कि ग्रेटर अगर है तो ग्रेटर यहीं पे होगा, चाहे दुनिया में कुछ भी हो जाए, ठीक है। मतलब ग्रेटर का जो प्लेस रहेगा वो टॉप कॉर्नर रहेगा, लेफ्ट हैंड साइड, ये लेफ्ट साइड टॉप कॉर्नर की प्लेस ऑफ ग्रेटर, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। ग्रेटर देन और इक्वल टू का जो प्लेस है वो right hand side top corner रहेगा, और आपका जो लेस का प्लेस रहेगा वो हमेशा फिक्स रहेगा, बॉटम कॉर्नर और लेफ्ट हैंड साइड का कॉर्नर, और लेस देन और इक्वल टू का जो प्लेस रहेगा वो हमेशा फिक्स रहेगा, राइट हैंड साइड का बॉटम कॉर्नर, एकदम क्लियर रहेगा इस बात को लेके। Next thing is is equal to हमेशा सेंटर में रहेगा, इस बात को लेकर बिल्कुल क्लियर रहेगा। इससे फायदा क्या होगा, मैं क्यों कह रहा हूं कि ऐसा हम करेंगे तो बहुत फायदा होने वाला है। रीजन यहां पे है, मान लो coded इनइक्वलिटी के सवाल करने जा रहे हैं अपन, वहां पे coded इनइक्वलिटी, जब भी coded inequality, coded syllogism, coded आपका ब्लड रिलेशन, जब भी ये सवाल आपके सामने रखे जाएंगे ना, तो उससे उससे पहले वो आपको जरूर एक इंस्ट्रक्शन देंगे, एक सेट ऑफ इंफॉर्मेशन पास करेंगे कि भाई साहब मैं किस लैंग्वेज के तहत, मैं किन सिंबल्स के तहत इन चीजों को कोड कर रहा हूं। तो हमेशा क्या होगा, उसमें एक इंफॉर्मेशन दिया जाएगा आपको। जैसे कि मान लो कह रहा है कि मैं ग्रेटर को क्या कहूंगा, मैं एट द रेट कहूंगा ग्रेटर को। मान लो ऐसा बताया गया कि A at the rate B means A is greater than B, ऐसा इंफॉर्मेशन पास किया गया आपको coded इनइक्वलिटी में। तो क्या करेंगे अपन, अपने को पता रहेगा जब पहले से ही कि यहां पे क्या होता है, ग्रेटर होता है, पहले से मालूम है। तो क्या करेंगे, मैजिक बॉक्स बस रफ सीट में क्या करना पड़ेगा एग्जामिनेशन में आपको, या प्रैक्टिस के दौरान आपको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ रफ सीट में आपको यहां पे ये प्लेस करना पड़ेगा, दैट्स इट. एक बार आपको सिर्फ क्या करना पड़ेगा, मैजिक बॉक्स में आपको ये चीज फिल करनी पड़ेगी और फिर फटाफट आपकी नजरें बिल्कुल क्लियर रहेंगी, भाई ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में क्या होता है, ग्रेटर होता है। ग्रेटर देन और इक्वल टू और इक्वल टू में क्या होता है, ग्रेटर देन और इक्वल टू होता है। ये मैंने कल डिस्कस किया है ऑलरेडी, मैं एक बार फटाफट से फिर से रिवाइज कर दे रहा हूं। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, ऑफकोर्स मैं जब coded इनइक्वलिटी के सवाल जब रखूंगा तो मैं इसको डिस्कस करूंगा प्रॉपर्ली। फिलहाल क्या करता हूं, इसको मैं मिटाता हूं, पहले एक बार रिवाइज करता हूं कि आखिर मैजिक बॉक्स का असली मतलब क्या है, और फिर चलेंगे सवालों पर, फटाफट सवाल डिस्कस करेंगे। बहुत भर के सवाल डिस्कस करने वाले हैं आज, तो बिल्कुल जमे रहिए, बने रहिए और मजाक मजाक में सवाल को उड़ाते रहिए। अब एक बार समझिए क्या होता है ये।
<clears throat> यहां पे है ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल। हमेशा ध्यान रखना कि ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में जब भी कंपैरिजन, मैंने कहा ना चौदह कॉम्बिनेशन होता है, चौदह कॉम्बिनेशन ऑफ कंपैरिजन किए जा सकते हैं, सिर्फ 14 कॉम्बिनेशन ही पॉसिबल हैं इन पांच बेसिक जो आपके पास सिंबल्स नजर आ रहे हैं इसमें, और इन्हीं के आधार पे अमूमन सवाल बनाए जाते हैं। कुछ एक्सेप्शनल बातें होंगी वो बाद में हम कर लेंगे, फिलहाल जो 99% जो सवाल बनते हैं वो इसी के आधार पर मिलते हैं आपको एग्जामिनेशन में। तो ये कह रहा है कि भाई साहब ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में हम चौदह के चौदह पूरे पूरे हम यहां पे देख सकते हैं। इस पूरे मैजिक बॉक्स में हम और सारे के सारे चौदह कॉम्बिनेशन ऑफ कंपैरिजन जो है देखे जा सकते हैं। फटाफट देखिए कैसे देखे जा सकते हैं। ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में क्या होता है भाई, ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में होता है ग्रेटर, हमेशा ध्यान रखना है इस बात को। एक हो गया, ठीक है ना। सिमिलरली अब देखो इज इक्वल टू का कंपैरिजन जो होगा, इज इक्वल टू का कंपैरिजन किसी भी दूसरे सिंबल से करेंगे हम लोग तो इज इक्वल टू कभी आंसर नहीं आएगा, दूसरा वाला सिंबल आएगा। इसका मतलब क्या हो गया कि इज इक्वल टू और ग्रेटर इक्वल में जब भी कंपैरिजन होगा तो ग्रेटर इक्वल हो जाएगा। सिमिलरली ग्रेटर और आपका इज इक्वल टू में क्या होगा, हमेशा ग्रेटर हो जाएगा। तो तीन यहां पे हो गए, कितने हो गए, तीन हो गए। और इसी तरह का तीन हम नीचे भी कर सकते हैं, मतलब लेस और लेस इक्वल में कितना हो जाएगा भाई, तो लेस हो जाएगा। लेस और इक्वल में क्या होगा, लेस हो जाएगा। और लेस और लेस इक्वल में क्या हो जाएगा, फिर से लेस इक्वल हो जाएगा। दैट मींस कि छह कॉम्बिनेशन में कर लिया, आउट ऑफ 14 हमने सिक्स कंप्लीट कर लिए। ऐसे ही हम लोग चौदह के चौदह इसमें इसी बॉक्स में हम देख सकते हैं। कैसे देखिए और आगे देखिए। अब मैंने कहा कि भाई उस चौदह कॉम्बिनेशन ऑफ कंपैरिजन में हमने देखा होगा कि चार ऐसे एक्सप्रेशंस थे जिसमें कि सिमिलर सिंबल का इस्तेमाल हुआ था, जैसे कि A is greater than B greater than C, similarly A is greater than or equal to B greater than or equal to C. So this was the scenario of four different combination of comparison there. तो छह चार दस हो गए, दैट मींस कि चार हम उसको मान लेते हैं कि जब भी सिमिलर सिंबल का कॉम्बिनेशन नजर आएगा तो सिमिलर आउटपुट ही होगी, ध्यान रखिएगा। सिमिलर सिंबल नजर आएंगे आपको, उसका आउटपुट कभी चेंज नहीं हो सकता, ध्यान रखिएगा सेम रहेगा। नेक्स्ट वन, अब याद कीजिए कि जब हमारे पास चार एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन नंबर ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, जहां पे एक्सप्रेशन जो थे उल्टे डायरेक्शन में लिखे हुए थे, ऐसे ऐसे लिखे हुए थे, A is greater than B less than C, या फिर A is greater than or equal to B less than C, या फिर A is less than B greater than or equal to C, ऐसे कुछ भी लिखा हुआ था कॉम्बिनेशन। तो इस तरह के कॉम्बिनेशन कितने बन पाए थे, चार बने थे। तो वो चार कैसे देख सकते हैं हम लोग, वो चार ऐसे देख सकते हैं भाई, vertical combination of symbols here in according to magic box. So आगे से क्या करना है आपको, आगे से इस बात का ख्याल रखिएगा कि प्लीज एकदम सौ परसेंट ध्यान में रखिएगा कि मैजिक बॉक्स से पहली दस बातें याद रखिए, दस कॉम्बिनेशन मैंने यहां कर लिया है, और इस दस और यहां पे चार, एक ये वाला combination A is greater than B less than C, एक ये combination A is greater than or equal to B less than or equal to C, एक ये कॉम्बिनेशन, ये वाला कॉम्बिनेशन बनेगा डायगोनल कॉम्बिनेशन, दैट मींस कि A is greater than or equal to B less than C, और एक बन जाएगा आपका ये वाला डायगोनल कॉम्बिनेशन, दैट मींस कि A is greater than B और less than or equal to C. तो यही चार बने थे ना जहां पे हमने बोला था नो रिलेशन, जहां हमने बोला था नो रिलेशन या फिर सी एन डी कह सकते हैं आप यहाँ पे, है ना, यही बात हुई थी, एग्जैक्टली यही बात हुई थी। तो ये आपके चार जो एक्सप्रेशन है उसके उसके बारे में क्या कहेंगे हम लोग कि अगर मैजिक बॉक्स को ध्यान रखा जाए, और ये जो बात मैं कर रहा हूं ना ये एक्चुअली में कहां पे हेल्प करेगा ना आपको, ये बात आग लगा देगा जब बात कर रहा हूं coded inequality का, गजब रिवॉल्यूशन होगा, गजब मजा आने वाला है आपको, क्योंकि आपको लगेगा यार ये तो मजाक हो गया।
आज तक हम क्या करते थे, coded इनइक्वलिटी के लिए हम लोग कहीं ना कहीं कोड को डिकोड करते थे, चाहे हम स्टेटमेंट में कर लें या फिर हम अलग से कर लें, करना तो पड़ता था। लेकिन अब इस मैजिक बॉक्स के आधार पर कुछ भी नहीं करना आपको, सिर्फ जो नॉर्मल इनइक्वलिटी होगा, सिंपल इनइक्वलिटी, वहां तो कुछ करना ही करना नहीं है। बिल्कुल मैजिक बॉक्स सिर्फ आपको वर्चुअली याद रहेगा, वर्चुअली आपको याद हो चुका होगा। मैं यहां बैठ के कह सकता हूं इस बात को कि वर्चुअली आपने याद कर लिया होगा, मैजिक बॉक्स अब तक आपके दिमाग में सेट हो चुका होगा। अब इसी मैजिक बॉक्स में हम कोडेड वाले में क्या करेंगे वहां पे आगे दिखाएंगे आपको। फिलहाल बस जो बता रहा हूं उसको याद रखिएगा क्या करना है भाई। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ बिल्कुल, थोड़ा सा इंतजार करो, आराम से पेशेंस रखो, सब कुछ सीखेंगे अपन। <coughs> सर इनइक्वलिटी कोड के साथ ही करते थे, करते थे ना, तो कोड के साथ करते थे, तो अभी देखिए मजाक हो जाएगा। अभी अभी आपको अगर बिना कोड, मतलब बिना पेन चलाए अगर आपने कोडेड नहीं सॉल्व किया तो जो बोलिए आप सो, लेकिन बने रहना पड़ेगा उसके लिए मेरे साथ, मेरे साथ बने रहिएगा, खेलेंगे जैसे सिलोगिज्म खेला हमने वैसे इसको भी खेलेंगे अपन, ठीक है। चलिए, हाँ जी, 500 प्लस होने के लिए धन्यवाद, ठीक है। चलिए, सो आई होप ये बात समझ में आ गई। दो बातें मैं कंक्लूड करता हूं, दो बातें मैं फिर से रिवाइज करा रहा हूं, बिल्कुल ध्यान रखिएगा ये बात। अगर आपको ये चार, चौ, यहां पे 10 हो गए ना, ये 10 हो गए टोटल, ये कितने हो गए, 10 हो गए टोटल, और 4 यहां पे निकल के आ गए, 4 यहां पे निकल के आ गए, 14 ही थे ना भाई, ध्यान रखो कैसे हम लोग हर चीज रिलेट कर सकते हैं। कुलदीप शर्मा, कल का लेक्चर मिल जाएगा आपको, आपको जाना है प्ले, मैं ऐसे इस लिंक के, इस वीडियो के लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा कल वाले लेक्चर का, मैं डलवा दिया हूं, ठीक है। और या फिर प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लीजिएगा, वो गड़बड़ हो गया था, कोई बात नहीं है, ठीक है। प्रतीक, स्पीड थोड़ा स्लो रखूंगा। <laughs> चलिए, सो मैं थोड़ा सा ब्रेक लिया हूं और समझा, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं इन बातों को, बिकॉज हम चाहते हैं कि मैक्सिमम क्वेश्चन हम कर पाए आज डिस्कस, क्योंकि बहुत सारे कुछ कल मिस्टेक हो गई थी, मतलब कि कुछ टेक्निकल इशू आ गया था कल। चलिए, 10 निष्कर्ष इस आधार पर याद रखिएगा कि कभी भी आपका अगर ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में जब भी कभी कंपैरिजन हुआ आउटपुट ग्रेटर होगा, और इज इक्वल टू का कंपैरिजन जब भी किसी दूसरे सिंबल से होगा आउटपुट दूसरा वाला सिंबल होगा, ठीक है। तीसरी बात, लेस और लेस इक्वल में अगर होगा तो भाई साहब लेस होगा, ये बात रखिएगा। फिर इज इक्वल टू का तो हो ही गया, तो 6 कंप्लीट हो गया। 4 कौन से हैं भाई? 4 होगा सिमिलर सिंबल्स का इस्तेमाल, मतलब कि A is greater than B greater than C, A is greater than और equal to B greater than और इक्वल टू सी। ऐसे में तो जानते हैं हम लोग सिमिलर सिंबल का इस्तेमाल मतलब सिमिलर आउटपुट आएगा, तो 10 खत्म हो गए। बवाल एकदम लॉजिकली चलेगा, बवाल खत्म हो जाएगा बिल्कुल। आगे बढ़िए, नेक्स्ट वन। आगे कह रहा है कि भाई साहब अगर, ठीक है, आपने हॉरिजॉन्टली कंबाइन करके दिखा दिया, आपने इस तरह कंबाइन करके दिखा दिया, लेकिन आप ये बताइए कि अगर मान लो कॉम्बिनेशन, अगर मैजिक बॉक्स को याद रखना है तो ऐसे याद रखिएगा कि मैजिक बॉक्स में जब भी वर्टिकल सॉरी डायगोनल कॉम्बिनेशन अगर जब भी नजर आएंगे, जब भी डायगोनल कॉम्बिनेशन नजर आएंगे तो आंसर सीएनडी होगा। सीएनडी का प्रेजेंटेशन एक ही तरीके से हो सकता है, वो क्या होता है भाई, आइदर और केस, आइदर और केस के दो पहलू होते हैं, जिसमें केस 2 जो होगा वो यहां पे इंप्लीमेंट होगा। केस 2 क्या कहता है, केस 2 कहता है कि भाई साहब अगर यहां पे डिफरेंट डायरेक्शन के अगर एलिमेंट नजर आएंगे तो we need to have all the three symbols in two different conclusion, sorry two different conclusions, of course having same subject and predicate. मैंने इसको डिस्कस कर लिया था ऑफ कोर्स।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए इतनी बातें याद रखिएगा, बाकी सवाल के साथ हम लोग इस बात को और भी पुख्ता कर सकते हैं। आई होप आइडिया क्लियर होगा। चलिए आते हैं हम लोग आ, सवाल पे। सो, मैंने कुछ क्वेश्चन कल डिस्कस किए हैं, तो उन क्वेश्चन से आगे निकलेंगे। जैसे ये सब सवाल हमने कल डिस्कस कर लिए थे, ठीक है। आ, सवालों पे जाने से पहले एक बात, ठीक है, SEBI के लिए भी है, एसबीआई के लिए भी है, आईबीपीएस के लिए भी है, नाबार्ड के लिए भी है, एलआईसी के लिए भी है, आरबीआई के लिए भी, सबके लिए भाई साहब। मैं बोल रहा हूँ बैंक और इंश्योरेंस की कोई परीक्षा हो, आप इस foundation batch से जुड़े रहिए, बहुत सारी बातें मिलेंगी आपको सीखने को, ठीक है, ठीक है। चलिए <clears throat> तो सवाल आपके सामने एक है, आप ट्राई कर सकते हैं। तब तक मैं एक बात कर लेता हूं जो आपके लिए बहुत बेहतरीन होगा। अभी रिसेंटली मैंने टेलीग्राम चैनल बना लिया है, तो ऑफकोर्स आप ज्वाइन कर सकते हो। So reasoning by Saurabh sir search करेंगे आप, you will get me there. Reasoning by Saurabh sir, simple logic लगा लो, है ना, तो आप फाइंड कर सकते हो। <laughs> तुक्का ही लगाओगे तो यही सर्च करोगे ना, reasoning by Saurabh sir. Faculty का नाम डालो, सौरभ, सौरभ सिंह है तो मेरा आप वहाँ सौरभ सर, दैट्स इट, ठीक है। आइए अब एक बात, एक बहुत मासूम बात कर रहा हूँ, बहुत मासूम बात जो बहुत ज्यादा इफेक्टिव होगा आपके सवाल सॉल्व करते समय, जो आपको थोड़ा सा और आपको सहूलियत देगा। जैसे कि हमने कल भी इस बात को किया था, लेकिन आज फिर से एक बार कर लेते हैं। A is greater than B मान लो बोलते हैं ना, A is greater than B, या फिर दुनिया, उससे पहले एक और बात, दुनिया में जब भी हम कोई चीज बोलते हैं या लिखते हैं या पढ़ते हैं, बोलते नहीं पढ़ते हैं, जब भी हम कोई चीज रीड करते हैं, we use to read the things whatever. जैसे एक पैसेज लिखा हुआ इंग्लिश में, उसको भी आप कैसे पढ़ते हो, लेफ्ट टू राइट पढ़ते हो। कोई चीज आप लिखते हो तब भी कैसे लिखते हो, लेफ्ट टू राइट लिखते हो। तो दुनिया में हर एक चीज हम लेफ्ट टू राइट ही लिख रहे होते हैं, है ना, या पढ़ रहे हो तो रीड, रीड भी करेंगे तो हम पढ़ेंगे तो लेफ्ट टू राइट ही पढ़ेंगे। मतलब कि अगर कभी भी मान लो ऐसा हो गया कि आपको कोई भी चीज आपको राइट टू लेफ्ट पढ़ने का मौका मिल गया, मान लो जैसे कि हम इस एक्सप्रेशन की बात करेंगे छोटी सी, तो यहां लिखा हुआ है A is greater than B, इसको हमने कैसे पढ़ा भाई, तो लेफ्ट टू राइट पढ़ा, और इसी डायरेक्शन ऑफ रीडिंग और राइटिंग को कहते हैं अपन फॉरवर्ड डायरेक्शन ऑफ रीडिंग और राइटिंग, और you can say original direction of reading और राइटिंग। ये ओरिजिनल वे है रीड करने का, राइट करने का, लेफ्ट टू राइट। बट मान लो हमेशा इस बात को चिपकाना, बिल्कुल कलम छूट जाएगा इस बात से, इस बात को ध्यान में रखो, एक कलम छूट जाएगा, कोई कॉमा नहीं हटाएंगे हम लोग, कोई कुछ नहीं करेंगे, हाथ बांध दिया जाएगा तब भी सवाल सॉल्व होगा। ध्यान से देखो यहाँ पे। अब क्या इसी A is greater than B को अपन ए बी से बड़ा है, इस बात को ऐसे ही बोल सकते हैं ना, बी जो है ना वो लेस है किससे, ए से। ए अगर बी से बड़ा है तो बी जो होगा छोटा होगा ए से, जाहिर सी बात है, बहुत सिंपल बात है। तो कहीं ना कहीं इसी स्टेटमेंट को अपन क्या हम राइट टू लेफ्ट पढ़ लिए क्या? देखिए तो मतलब अगर राइट टू लेफ्ट पढ़ेंगे तभी तो ये बात कह पाएंगे ना, मतलब कि राइट टू लेफ्ट पढ़ेंगे तभी तो ये बात कह पाएंगे ना अपन। दैट मींस कि अब इसको हम फॉरवर्ड डायरेक्शन में पढ़ेंगे तो क्या बोलेंगे, B is less than A. Got the point, got the point. So very simple observation, very simple observation, very simple observation. Spelling is S A U R A V, this is my spelling of my name, ठीक है। चलो सो uh, एक बहुत सिंपल सी बात है। अब देखो कुछ नहीं, ओपन गेट क्लोज गेट सब खत्म हो जाएगा यार, सब खत्म हो जाएगा।
ठीक है। So B is less than A यहाँ पे है, बहुत सिंपल बात है। अगर मान लो कभी भी हम बैकवर्ड डायरेक्शन में कहीं भी चलेंगे ना, तो ध्यान रखना उसके, उसके जो, अ, सिंबल होंगे, जो कंसर्निंग सिंबल होगा उसको रिवर्स कर लेंगे, जो कंसर्निंग सिंबल होगा उसको अपन रिवर्स कर लेंगे, ध्यान रखिएगा। कुछ नहीं करना, जब जहाँ भी बैकवर्ड पढ़ेंगे कंसर्निंग सिंबल को रिवर्स कर लेंगे, इस बात का ध्यान में रखते हुए अपन सवाल चलते हैं, सवाल सॉल्व करते हैं फटाफट। अ, इन सवालों को मैं कल कर लिया हूं, तो मैं शायद मुझे लगता है इससे आगे बढ़ना चाहिए। वैसे इस सवाल को आपने सॉल्व कर लिया तो मैं इसको डिस्कस कर लेता हूं, ठीक है। आर से हमें सी, अ, करना है, आर से सी हमें क्या करना है, अ, टारगेट करना है। हमेशा ध्यान रखिए कंक्लूजन पहले पकड़ते हैं इसमें हम लोग, इस चैप्टर में सबसे पहले कंक्लूजन को रीड करते हैं हम लोग और फिर हम लोग स्टेटमेंट पे जाते हैं। सो आर से सी हमें चलना है, आर यहाँ पे है, सी यहाँ पे है, बीच में कॉमा है, तो अपन कूद के नहीं जा सकते, अपन कूद के नहीं जाएँगे। क्या करेंगे यहाँ पे, हम आर से जाएँगे जेड और जेड से कहां जाएँगे हम सी। मतलब कि ऑफ कोर्स हम टुकड़ों टुकड़ों में चले हैं, मतलब कि हमने ब्रेक जर्नी किया है, लेकिन पूरी की पूरी जर्नी जो है वो सिमिलर डायरेक्शन में है जो कि फॉरवर्ड है। तो किसी भी सिंबल को हमें चेंज करने की आवश्यकता नहीं है, जो कंसर्निंग सिंबल है उसे निकाल के हम उसका आउटपुट देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ ग्रेटर है, यहाँ ग्रेटर इक्वल है, यहाँ पे इक्वल है। कभी भी ग्रेटर और इक्वल में, ग्रेटर इक्वल और इक्वल में क्या होता है, ग्रेटर इक्वल होता है, ग्रेटर और इक्वल और ग्रेटर में क्या होता है, ग्रेटर होता है, तो पहला सही हो जाता है। मतलब इससे ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं हमें यहाँ पे, ठीक है, ठीक है, ठीक है। So next thing is A और एम की बात करनी है हमें। ऑफ कोर्स ए और एम की बात अगर करें तो ऑफ कोर्स ए और एम एक ही, अ, एरिया में रहते हैं, तो मतलब कि ऑफ कोर्स ए से एम की बात करेंगे तो एक ही साथ मिल जाएँगे, वो लोग एक ही मोहल्ले के लोग हैं, कोई कूद फान नहीं करनी उन्हें। और वो आराम से देखेंगे वहां पे कि भाई जो सिंबल्स हैं बीच में, रास्ते में जो सिंबल्स पड़ रहे हैं वो उल्टे दिशा में है, जिसको अपन क्लोज गेट कहने लगते हैं। इसी को अपन क्लोज गेट और ओपन गेट की, अ, कॉन्सेप्ट में लेके आते हैं और हम कह रहे हैं भाई ठीक है, आप क्लोज गेट ओपन गेट कर लो ना, कोई दिक्कत तकलीफ नहीं है। आप क्लोज गेट ओपन गेट करना चाहते हो तब भी कोई तकलीफ नहीं है, मतलब कि डायरेक्शन उल्टा है, इतना ही तो है ना भाई, डायरेक्शन उल्टा है। वो या फिर क्लोज गेट कह लो आप, तो क्या हो जाएगा वहां पे, आंसर गलत हो जाएगा। द रीजन इज, ठीक है, ठीक है, तो मतलब साफ है कि अगर कभी भी क्लोज गेट हुआ, मतलब आपके लैंग्वेज में आता हूं मैं, क्लोज गेट हुआ तो क्लोज गेट में क्या होता है, आंसर जो होता है आइदर और में ही होता है। अकेले अगर पाया गया वो निष्कर्ष जिसके बीच में क्लोज गेट पाया गया है तो वो अकेला मारा जाएगा, और अगर दो, दो निष्कर्ष उसी एलिमेंट के साथ नजर आए तो तीनों, अ, तीनों के तीनों, अ, सिंबल्स का हम वहां पे इंतजार करेंगे और तीनों सिंबल अगर मिल गए तो हम उसे आइदर और का मतलब कह देंगे उसे, ठीक है। ये बात होगा। जैसे मान लो यहाँ पे A is less than A से एम में अपन क्लोज गेट यहाँ पा लिए, मतलब गेट क्या है, क्लोज है, मतलब कि क्या है, डायरेक्शन उल्टा है यहाँ पे। सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे हमें एक्सपेक्टेशन क्या होगा, अगर थर्ड कंक्लूजन यहाँ पे होता है A is greater than और इक्वल टू एम, अब हम कह देते भाई साहब जो सेकंड और थर्ड है ना वो आइदर है। द रीजन इज कि ए और एम के बीच में कोई रिलेशन हमें नहीं मिल रहा है। If you are not able to get any relation between A and M, hence we can say that the, uh, all, all type of three relations will be existed, may be existed between this two symbols, two, uh, elements A and M.
I hope idea is clear, I hope idea is clear. So फटाफट से एक बार लाइक और शेयर ठोको ना, ताकि मैं और थोड़ा जोश में आऊं और तगड़ा बताऊं। बहुत दूर जाना है अभी, अपने को कोडेड तक पहुंचना है। मैं ये पांच सवाल स्किप कर रहा हूं जो हमने कल डिस्कस किया है। आप इसके रिवीजन के तौर पे आप अगले क्लास में जाके डिस्कस, आप पिछले क्लास में जाके आप डिस्कस कर सकते हो, देख सकते हो उस चीज को। मैंने अभी आपके इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कल वाली सेशन का लिंक डलवा दिया है ताकि आपको सहूलियत हो। वैसे उसका जो foundation batch का प्लेलिस्ट है उसमें भी आपको नजर आ जाएगा। चलिए अब चलते हैं, हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और थोड़े और सवालों का पे पोस्टमार्टम करते हैं। ठीक है, संतोष रे सर बिल्कुल आगे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद संतोष रे सर। <laughs> चलिए अभी आग लगाएंगे अपन इन छह छह से दस नंबर सवाल का, मतलब पांच सवाल आपके सामने फिर से रख रहा हूं और मजाक मजाक में ये कॉमा है, ये क्या है, सबको उड़ाएंगे अपन। ठीक है, आइए यहां पे अब कॉमा की संख्या हो गई है दो, मतलब दो दो कॉमा लगाया गया, हाथ बांध दिया गया है, तब भी सॉल्व करेंगे अपन। फिर भी मुझे सिखाना है इसलिए मैं अभी कलम का जो इस्तेमाल है वो थोड़ा बहुत जरूर करने वाला हूं। तो फटाफट से क्या करना है, यहाँ पे ई से ए कंपेयर करना है। बहुत ध्यान से सुकून से सुनना, मैं बहुत आराम सुकून से तबियत से प्यार से मोहब्बत से समझाऊंगा। ई से ए की बात करनी है, ई यहाँ पे ए यहाँ पे, बहुत सिंपल बात है, बहुत अच्छा सिखाएगा ये सवाल, ये कंक्लूजन बहुत कुछ सिखाएगा अभी आपको। हमें ई से ए कंपेयर करना था, हमें ई से ए जाना था, आप कुछ भी बोल लो आप। जब ई से ए हम जर्नी शुरू किए तो हमने देखा भाई डायरेक्शन, तो डायरेक्शन ऑफ ट्रेवल जो हमारा हुआ या डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट जो हमारा हुआ वो बैकवर्ड डायरेक्शन में है। जैसे ही बैकवर्ड डायरेक्शन में जर्नी हुई, हम क्या करेंगे, पहले कंपेयर कर लेंगे और कंपेयर करने के बाद जो आउटपुट आएगी उसको रिवर्स कर लेंगे। क्यों भाई? बिकॉज हमने जर्नी कैसे करी है, राइट टू लेफ्ट करी है। राइट टू लेफ्ट की जर्नी जो होती है उसमें हम जो कंसर्निंग सिंबल होते हैं उसे रिवर्स करते हैं। या तो आप अकेले अकेले पहले दोनों को रिवर्स करके फिर कंपेयर करो, और दोनों को इंडिविजुअली अगर आप रिवर्स करके फिर कंपेयर करोगे तो आप आप बैल हो गए, तो आपको बैल बनना नहीं है। आप क्या करोगे, दोनों सेम डायरेक्शन में है तो भाई दोनों को पहले कंपेयर कर लेंगे, आउटपुट जो आएगा उसी को रिवर्स कर लेंगे। तो ग्रेटर देन और इक्वल टू और इक्वल टू में क्या होता है, ग्रेटर देन और इक्वल टू होता है, लेकिन रिवर्स करेंगे तो क्या हो जाएगा, लेस देन और इक्वल टू है। यहाँ पे ग्रेटर देन और इक्वल टू ही रखा गया है, तो पहला हो गया रॉन्ग। ए से पी की बात करनी है, फटाफट चेक करते हैं कि ए और पी कहां पे है। पी यहाँ पे है, ए यहाँ पे। ए से कहां जाना पड़ेगा हमें, ए से जाना पड़ेगा हमें ई, ई से हमें जाना पड़ेगा कहां पे, ई से हमें जाना पड़ेगा डी, और डी से हमें आना पड़ेगा पी। पूरा लंबा जर्नी करना है हमें। अब सिंपल सी बात ध्यान रखिएगा, जहां पे हमारे पास बैकवर्ड डायरेक्शन है ना, पहले एक काम करना, अब इसे टुकड़ा यहां दिख गया आपको, इसका आउटपुट क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन इक्वल टू हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा आपका लेस हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा लेस हो जाएगा। इसको रिवर्स कर देंगे, इन दोनों का कंक्लूजन क्या होगा, लेस ही होगा। रिवर्स करेंगे ग्रेटर हो जाएगा, ग्रेटर, और इसमें क्या हो जाएगा ग्रेटर हो जाएगा, यहाँ ग्रेटर सही हो जाएगा, बात खत्म है। इतना ही काम कर रहे हैं। रफ्तार फटाफट होना चाहिए, मतलब बिल्कुल स्विच, जहां भी हम लोग अपोजिट चल रहे हैं वहां के कंसर्निंग सिंबल्स को अपन रिवर्स करते चले जाएंगे, बात खत्म है, कुछ और नहीं करना हमें यहाँ पे, कुछ भी और नहीं करना अपने को यहाँ पे। कोई ओपन गेट क्लोज गेट तक जाने की जरूरत नहीं है, मन कर रहा है बोल लो आप, मुझे कोई तकलीफ नहीं है उससे, लेकिन ध्यान रखना कि जब बैकवर्ड डायरेक्शन में चलेंगे अपने को, तो अपने अपन जब चलेंगे तो हमें स्टेटमेंट को सिंप्लीफाई नहीं करना है। There is no need to simplify the statement ever, whether it is uh, whether it is given in the forward direction और बैकवर्ड डायरेक्शन। कुछ भी दिया बैकवर्ड डायरेक्शन में जब ट्रेवल कर रहे हो आप तो कुछ नहीं करना, कंसर्निंग सिंबल्स को रिवर्स कर देना है। क्यों करते हैं वही बता चुका हूं मैं आपको। I hope idea is clear, I hope idea is clear, I hope idea is clear. ठीक है, अगर आइडिया क्लियर है तो मैं एक और सवाल लाता हूं, एक और सवाल में सुकून से तबीयत समझते हैं।
<laughs> ठीक है, अभी आ जाएगा, अभी सब आएगा। चलो एक और सवाल लेते हैं, या फिर इसको एक बार फिर से एक्सपीरियंस समझते हैं, एक बार और समझते हैं, आइए ना, एक बार और समझते हैं, आइए ना, कोई बात नहीं है। हम दो ही सवाल करें पूरे सेशन में, लेकिन इस बात को पुख्ता करते हुए जाएंगे, ठीक है, एकदम प्यार से, मोहब्बत से, नजाकत से, ठीक है। बैक हम अभी समझाते हैं। देखो जैसे आपको यहां से कहां जाना है, मान लो यहां से आपको जाना है कन्याकुमारी जाना है, दिल्ली से, मान लो मैं दिल्ली में रहता हूं मान लो, और मैं दिल्ली से कन्याकुमारी जाना है, there is no direct train from Delhi to Kanyakumari, what I will do, मैं कहाँ जाऊंगा, मान लो पहले चेन्नई की ट्रेन मिली, चेन्नई पहुंच गया, और फिर चेन्नई से मैं क्या करूंगा, पहुंच जाऊंगा कन्याकुमारी। वही बात कर रहा हूं मैं, ब्रेक जर्नी कर रहे हैं अपन। हमें टारगेट दिया गया, पहले निष्कर्ष में टारगेट दिया गया ई से कहां पहुंच जाओ भाई, ए पहुंच जाओ। हमने देखा ई यहां पे, ए यहां पे, बस डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट जो हो गई ना वो बैकवर्ड हो गई। बहुत सिंपल बात है, बहुत मासूम बात है ये। बैकवर्ड डायरेक्शन में जब ट्रेवल करेंगे अपन, सिंपल सी बात, A is greater than B, मतलब B is, मतलब B is less than A। इसी को अपन क्या कर रहे हैं, इसी बात को अपन बैकवर्ड डायरेक्शन में पढ़ लिए, तभी तो हम बोल रहे हैं B is greater than A, बात सिंपल है। कंसर्निंग सिंबल को रिवर्स कर दिया, ग्रेटर था लेस हो गया, बात खत्म है, कुछ नहीं किया हमने, ग्रेटर को लेस बोल दिया। इसलिए बोलता हूं बेसिक बात जब कर रहा हूं ना तो बहुत ध्यान से सुना करो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, <coughs> ओके। <laughs> आजकल नहीं जा सकते, ओके ठीक है। अशोक बोल रहे हैं स्पीड कंट्रोल, ओके ठीक है, स्पीड पर बहुत कंट्रोल लगा रहा हूं मैं, एकदम सुकून से चलते हैं इस बार, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं। ए से हमें ई जाना है, ठीक है, हम ई से क्या करेंगे, ऑफ कोर्स सॉरी, ई से हमें ए पहुंचना है। हमने स्टेटमेंट को पे नजर मारा, हमने देखा यार ई तो यहाँ पे है, ए यहाँ पे है, अच्छा अच्छा बैकवर्ड चलना पड़ेगा क्या, ठीक है, कोई तकलीफ नहीं है। हमें स्टेटमेंट को कोई सिंप्लीफाई नहीं करना, हमें बस अपने दिमाग को थोड़ा सा समझाना है कि भाई जब भी आप बैकवर्ड, दिमाग को अपन, दिमाग के पास ना इन्फिनिटी पावर है, बहुत भयंकर पावर है, इसको आप समझा दो ना तो आपको अपना ना बल कम लगेगा। बुद्धि लगाओ, बुद्धि कैसे लगाएंगे अपन, हम लोग अच्छा बैकवर्ड डायरेक्शन में चलते समय क्या करना है, जो, जो कंपेरिजन होगा वो कर लेंगे और जो आउटपुट होगा ना उसको रिवर्स कर लेंगे। बिकॉज बेस क्या है इसका, बेस ये है कि जब भी अपन, जब भी अपन जो बैकवर्ड डायरेक्शन में चलते हैं तो कंसर्निंग सिंबल को अपन रिवर्स कर लेते हैं। इज इक्वल टू का तो रिवर्स इज इक्वल टू ही रहेगा, ग्रेटर इक्वल क्या हो जाएगा, लेस इक्वल हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तो हम कह रहे हैं कि भाई साहब दोनों को कंपेयर करोगे आउटपुट क्या होगा, लेस इक्वल होगा, यहां क्या पाया गया, ग्रेटर इक्वल पाया गया। तो मैं कह रहा हूं कि ये जो काम हम कर रहे हैं कलम से यहां पे बैठ के, ये तो बैल बुद्धि हो गई ना। हम अपने आप को समझा सकते हैं कि यार अब हम लोग दिमाग वाले लोग हैं, अपन समझा सकते हैं एक दूसरे को, यार एक काम करो, जब बैकवर्ड चल रहे हो कंसर्निंग सिंबल आंखों से उल्टा करोगे आप, इक्वल टू और ग्रेटर इक्वल में क्या होगा आउटपुट, ग्रेटर इक्वल होगा, रिवर्स कर लोगे क्या हो जाएगा, less equal. That means expectation of the conclusion must be, there must be E is less than or equal to A. If it is given in the conclusion, it is true, otherwise it will be false, because we are reading from right to left. I hope idea is clear this time, है ना। चलिए अब मूव करते हैं। अगला टारगेट हमारे पास दिया गया, अगला टारगेट दिया गया हमारे पास ए से पी। हमने देखा भाई साहब ए तो ठीक है यहाँ पे है, लेकिन बहुत सारा गैप है, पी यहाँ पे है, तो हम क्या करेंगे, ए से ई जाएंगे, ई से फिर बैकवर्ड आना पड़ गया, और फिर पी से हमें डी, सॉरी डी से डी से पी हमें आना पड़ेगा। हम डी पहुंचे तो डी से पी, पी आ जाएंगे। पूरा ब्रेक जर्नी किया हम लोगों ने, ठीक है, पूरा ब्रेक जर्नी किया हम लोगों ने। बहुत ध्यान से एक बात देखो यहाँ पे, बहुत ध्यान से। हमने कहा कि जहां जहां पे आप बैकवर्ड डायरेक्शन में चलोगे ना, जहां जहां पे आप बैकवर्ड डायरेक्शन में चलोगे उसके कंसर्निंग सिंबल को बस रिवर्स कर देना। देखो अब जब हमने पूरी जर्नी करनी है, हमें इसका मतलब सारे सिंबल्स का इस्तेमाल करना है, हमें कंपैरिजन करना है, सारे सिंबल में कंपैरिजन होने वाला है। जब पूरे रास्ते से ट्रेवल किया हमने, बस इंपॉर्टेंट बात अभी है, सुनते रहना इस बात को, जब हमने सारे पूरे रास्ते में ट्रेवल किया हमने, तो सारे कंसर्निंग सिंबल को कंपेयर करना आपस में, एक दूसरे से कंपेयर करना। मान लो सौ बच्चे एग्जामिनेशन दिए हैं तो सौ बच्चे को कंपेयर करना है। तो सिमिलर थिंग इज हियर, हम ए से अगर हम यहाँ पे पी तक पहुंचना है तो हम ए से ई गए, फिर ई से डी आ गए, फिर डी से पी आ गए। लेकिन हमने देखा क्या इस पूरे जर्नी में कि भाई इस पूरे जर्नी में हमने ई से डी तक की यात्रा और डी से पी तक की यात्रा जो हमने करी है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में करी है। अगर ये जो ट्रेवल है, अगर ये जर्नी जो है, अगर ये जर्नी बैकवर्ड डायरेक्शन में हुई है तो क्या करेंगे अपन, कुछ नहीं करेंगे, इससे कंसर्निंग सिंबल को रिवर्स कर देंगे। कब? कंपेयर करने के बाद, कंपेयर करने से पहले नहीं। अगर जो सिंगल है उसको तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेस है तो यहाँ ग्रेटर हो जाएगा, और यहाँ लेस इक्वल और यहाँ पे लेस है तो इसका आउटपुट मालूम है हमें क्या होता है, लेस होता है। रिवर्स कर देंगे क्या हो जाएगा, ये ग्रेटर हो जाएगा। यहाँ पे आउटपुट हमें मालूम है ग्रेटर इक्वल और इक्वल में क्या होता है, ग्रेटर इक्वल होता है। अब इन तीनों सिंबल में हमें मालूम है सबसे बड़ा क्या होता है भाई, ये ग्रेटर वाला होता है। यहाँ ग्रेटर है क्या? हाँ है, करेक्ट है, बात खत्म है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। <laughs> स्पीड स्लो, स्पीड स्लो बहुत देर से आ रहा है, मैं बहुत सुकून से समझा रहा हूँ, अब क्या करूँ, इससे कम स्पीड कितना होता है यार। एक्चुअली क्या ना, मेरे ऊपर प्रेशर हो गया है, मतलब कि मैं एक क्लास में कहीं ना कहीं पीछे चला गया हूँ, तो थोड़ा सा स्पीड मेरे पास बढ़ गया है, ठीक है। <laughs> चलो अब इससे अच्छे से क्या समझा सकता हूँ मैं, इतने प्यार से समझाया हूँ अभी फिलहाल है, चलो आगे बढ़ो। <laughs> अरे कंक्लूजन फर्स्ट समझने में कोई तकलीफ नहीं है अनीता शर्मा जी, बहुत इजी। अगला सवाल देखिए ना, अगला सवाल देखिए, एक और एक और कंक्लूजन देखते हैं। अभी हम बहुत सारे कंक्लूजन करते चले जाएंगे तो क्लियर होता चला जाएगा, टेंशन मत लो। एक ही कंक्लूजन में सब समझना चाहते हो तो सुनो तो ध्यान से, ये बस ये बताओ कि दिख रहा है ना ये, चलो ठीक है दिख रहा है। टी से हमें आर कंपेयर करना है, क्या करना है, टी से हमें आर कंपेयर, टारगेट मिला है कि टी से आर कंपेयर करो। हमने कहा भाई ठीक है कर लेते हैं। हमने देखा भाई बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, टी यहां पे है और आर यहां पे है, तो हमने देखा टी से क्यू कनेक्टेड है और क्यू से आर कनेक्टेड है। देखो बहुत सिंपल बात है, टी से कौन कनेक्टेड है, क्यू, और क्यू से आर कनेक्टेड है। तो हम इसके अलावा स्टेटमेंट में और क्या दिया है उससे हमें कोई मतलब नहीं है, एकदम एक परसेंट मतलब नहीं है कि इससे आगे और पीछे क्या दिया स्टेटमेंट में। जितनी बात पूछी गई उतने चलने के लिए न्यूनतम कितना जर्नी ट्रेवल करेंगे हम लोग, न्यूनतम कितना जर्नी। तो हम क्या करेंगे भाई, हम बोलेंगे भाई अच्छा ठीक है टी से हमें क्यू जाएंगे और हम क्यू से पहुंच जाएंगे, यार क्या दिक्कत है। तो हमने टी से क्यू देखा फॉरवर्ड डायरेक्शन और आर से क्यू देखा हमने, सॉरी क्यू से हमने आर देखा बैकवर्ड डायरेक्शन। इस वाले सिंबल को ग्रेटर इक्वल क्या करेंगे अपन, अकेला है तो क्या करेंगे लेस इक्वल कर लेंगे।
लेस इक्वल और लेस में क्या होता है? ऑफ कोर्स लेस होता है, यहाँ पे लेस कहाँ पे है? यहाँ पे है। तो पहला गलत हो जाएगा, दूसरा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। I hope idea is clear. So either और लगाने से पहले कुछ, कुछ बुद्धिजीवी हमारे यहाँ जो बच्चे हैं वो क्या कह रहे हैं कि सर आइदर और, क्योंकि उन्होंने देखा टी और आर, टी और आर पटक दिया आइदर और। So it is very important कि हम आइदर और तभी बोल पाएंगे जब तीनों कंडीशन सेटिस्फाई करेंगे। पहला कंडीशन सिर्फ सेटिस्फाई करने से हम आइदर नहीं लगा सकते ना। हरीलाल, हीरालाल जो भी थे आप, अब नाम चला गया आपका ऊपर। एनीवेज आपका थर्ड आंसर आ रहा है, स्मार्ट बॉय का भी थर्ड आंसर आ रहा है। थर्ड का मतलब है आइदर और। आप एक बात समझिए बहुत ध्यान से, जब भी हम आइदर बोलते हैं तो आइदर का मतलब होता है कि तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होने चाहिए। मैं तीन कंडीशन लिखवाया हूं आपको, आई होप। इसको 600 नहीं कर सकते हो क्या तुम लोग? पांच सौ अंठावन, पांच सौ पचपन पर अटके हुए हैं, पांच सौ सत्तर पहुंच गए हैं, तो एक बार थोड़ा 600 अटैच करा दो यार। अभी कोडेड को अब, अभी, अभी हम लोग मजाक मजाक उड़ाने वाले हैं, ध्यान रखिएगा। कोडेड को अपन मजाक मजाक उड़ाएंगे अभी, ध्यान रखना। 600 प्लस कर दो प्लीज। अपने तरफ से आप लोग थोड़ा ईमानदारी से काम करो, बाकी मैं तो कर ही रहा हूं, मैं समझा के ही जान लूंगा, इस बात का ध्यान रखना। मैं कुछ भी हो जाए मैं समझा के ही जान लूंगा, कुछ भी हो जाए ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ो। सो टी एन आर यहां पे अगर है, टी एन आर यहां पे है, दो निष्कर्षों में अगर सिमिलर एलिमेंट नजर आ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं होता कि वो आइदर होता है। तीन कंडीशन मैं लिखवाए हैं आपको। पहला कंडीशन की अगर, अ, पहला कंडीशन ये लिखवाया मैंने कि दो एलिमेंट के बीच में आपका दो एलिमेंट, दो कंक्लूजन में आपके दोनों एलिमेंट समान होना चाहिए, पहला कंडीशन है ये। दूसरा कहता है कि दोनों इंडिविजुअली रॉन्ग होने चाहिए, दोनों के दोनों कंक्लूजन क्या होना चाहिए, रॉन्ग होने चाहिए। ये बात दूसरी बात का रीजन है। लेकिन सिर्फ दो कंडीशन भी यहाँ पे, अ, अ, जाहिर नहीं कर सकते हम लोग। थर्ड कंडीशन कहता है, थर्ड कंडीशन कहता है कि भाई साहब दोनों मिलके ना हमारे गिवन स्टेटमेंट को सेटिस्फाई करना चाहिए। When this third condition satisfied, or you can say it will be implemented, then only we can say this is either case. I hope idea is clear. I hope idea is clear. चलिए एक सवाल और देखते हैं। एक सवाल क्या, बहुत सवाल देखने वाला है। चलिए एक सवाल और करते हैं यहाँ पे जिससे हम समझते हैं, और सम-, हर क्वेश्चन में कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट का स्कोप होगा, हम सब समझेंगे हम लोग अच्छे से। आइए देखिए यहाँ पे। <laughs> बुद्धिजीवी मत बोलिए सर, नहीं तो मोबाइल ब्लास्ट हो जाएगा। <laughs> आइए देखते हैं, आर से एक्स कंपेयर करना। मेरे बातों को बस सुनते रहना ध्यान से, मैं तुम्हारे कमेंट कम पढ़ूंगा थोड़ा सा आज, क्योंकि बहुत सारी बात, अ, करनी है। तो आर से एक्स की बात करनी है, हम क्या करेंगे, हम आर से एक्स इस सवाल में देखा है तो बहुत बउआ सवाल दे दिया यहाँ तो। आर से एक्स की बात तो भाई कोमा, कोई कॉमा मिला ही नहीं हमें यहाँ पे, एक कॉमा एक फुल स्टॉप कुछ नहीं मिला। अब इसको आंखों आंखों में ना उड़ाए तो क्या करें बताओ, इसमें कोई तकलीफ होगा क्या? सबसे बड़ा साइन यहाँ पे ग्रेटर दिख रहा है, एक ही डायरेक्शन के सिंबल दिख रहे हैं, पहला तो सही हो गया। एक सेकंड लगेगा इस सवाल को सॉल्व करने, एक सेकंड मतलब दूसरा सेकंड लग गया, तुम बैल हो। अगर निष्कर्ष पहला को सॉल्व करने में एक सेकंड से अधिक किसी को लगा अगर, तो उससे बड़ा पापी इंसान कोई हो ही नहीं सकता। आंखों आंखों में सॉल्व करना भाई, कलम चलाना ही नहीं है। हमने क्या कोई कलम, कलम चलाया क्या? देखो तो मैंने बस देखा आर से एक्स, कोई यहाँ पे सिंबल चेंज नहीं हुए, ठीक है, हाँ, कोई सिंबल चेंज नहीं हुए, कुछ भी नहीं हुआ, एक ही डायरेक्शन में है, कोई ब्रेक नहीं है, फटाक से उड़ा दिया हमने। दूसरा देखा एक्स से डब्ल्यू, एक्स यहां पे डब्ल्यू यहां पे, क्या करेंगे भाई अपन, अपन बुद्धिजीवी लोग हैं, अपन क्या करेंगे, एक्स से जाएंगे टी और टी से चले जाएंगे डब्ल्यू, बात खत्म हो गया। बैकवर्ड डायरेक्शन में जहां चल रहे हैं कंसर्निंग सिंबल को उड़ा, उल्टा कर दो खटाक से, ग्रेटर ग्रेटर है यहां पे, आउटपुट ग्रेटर होगा, रिवर्स कर देंगे लेस हो जाएगा, लेस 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 में क्या होगा, लेस हो यहां पे करेक्ट हो गया। बताओ कितना समय लगेगा, आप खुद बताओ, तुम खुद तय करो कितना समय लगेगा, आने वाला समय आपका होगा कि नहीं होगा ये बताओ, क्या तुम दुनिया से अलग होगे कि नहीं होगे ये बताओ। अब थोड़ा थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ गया होगा ना अभी, अगर कॉन्फिडेंस बढ़ गया होगा तो बताओ कि बात समझो, एकदम बात समझो। अरे मैं तो समझाने के लिए कलम चलाऊंगा ही <laughs> अभी तुम्हें नहीं चलाना पड़ेगा, अभी तुम और तंदुरुस्त हो जाओगे। अभी मैं भी ऐसे एग्जाम्पल करते जाएंगे वैसे वैसे आप स्ट्रांग होते चले जाएंगे, ठीक है, एकदम एकदम। आइए सी से डी कंपेयर करना है, सी यहां पे डी यहां पे, वही चला हम लोगों ने, ग्रेटर ग्रेटर है, ऑफ कोर्स रिवर्स कर देंगे, लेस हो जाएगा, यहां लेस है, सही है। देख रहे हैं हम क्या कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं अपन, हम सिर्फ जो डायरेक्शन वाली एरो बना रहे हैं ना, इसको भी आप क्या करेंगे, आप जब प्रैक्टिस कर लेंगे तो ये भी आंखों से हो जाएगा। मुझे अगर सॉल्व करना हो तो मेरे को ऐसे हाथ को ऐसे बांध दिया जाना, ऐसे करके ऐसे बांध दिया गया, तब भी मैं क्या करूंगा, सॉल्व कर लूंगा। ये काम आप भी कर सकते हो। The reason is you need to practice much. मेरा काम क्या है कि मैं आपको अप्रोच सिखा दूं, आपका काम है उस पर कि भयंकर इन्हें कि सर ने तो क्या तोप अप्रोच सिखा दिया, क्या मजा आ गया जबरदस्त, लेकिन आ, आ, मतलब मैं भी अब कर दूंगा एग्जामिनेशन में, ऐसा नहीं होता है। अगर आपको करना होगा तो आपको प्रैक्टिस करना होगा, बिकॉज मैंने बहुत प्रैक्टिस किया तब जाके इजी होता है। तो आपको भी कुछ नहीं करना, अप्रोच मैंने बताया आपको, आपको प्रैक्टिस कर लेना है, बात खत्म है, सब हो जाएगा। पहला यहाँ पे सही है। दूसरा ए से ई की बात कर रहा है, यहाँ पे ए है, यहाँ पे ई है, घबराना बिल्कुल नहीं है। कहाँ जाएंगे हम लोग, ए से हम जाएंगे सी और सी से हम आ जाएंगे ई। तो जहां उल्टा चले ना पहले उसको रिवर्स कर दिया करो, उल्टा वाला उल्टा इंसान को पहले सीधा कर दो। तो जहां उल्टा चला, ई नहीं कि हम ए से चले तो पहले हम इसी सिंबल्स को कंपेयर करेंगे फिर ही कर सकते हैं इसको, ऐसा कोई नियम नहीं है। जितने रास्ते में जितने जितना दूर आपने ट्रेवल किया, जितना जर्नी आपने ट्रेवल किया, उन्हीं जर्नी वाले जो आपके सिंबल्स हैं उस कंसर्निंग सिंबल जहां पड़ेंगे, सिर्फ उन सिंबल को आपस में कंपेयर कर लेना है। कौन पहले कौन बाद में ये बिल्कुल मैटर नहीं करता, सिर्फ एक बार रास्ता तय करते समय ध्यान रखना है कहां से कहां जाना है। एक बार आपने देखा ए से सी पहुंचे, सी से ई पहुंचे, यहां ग्रेटर है, इसको लेस कर लो, लेस और ग्रेटर ग्रेटर में कुछ होगा क्या बताइए। तो लेस ये उल्टा करेंगे ना भाई, यहाँ पर सी से ई पहुंच गए हम लोग, जब उल्टा करेंगे अपन तो ये लेस हो जाएगा, लेस ग्रेटर ग्रेटर में कुछ हो सकता है क्या, नहीं हो सकता। दैट मीन्स ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग। दैट मीन्स पहला सिर्फ सही होगा यहाँ पे। प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन कहां मिलेगा, कुछ नहीं करना है आपको, प्रैक्टिस के लिए हमारे वेबसाइट पे मिल जाएगा आपको। आप जाइए और लिखिए वहां बैंकर्स अड्डा डॉट कॉम पे, आप गूगल पे लिखिए इनइक्वलिटी क्वेश्चन स्लैश बैंकर्स अड्डा या फिर प्लस बैंकर्स अड्डा कर दीजिएगा, आप भर के सवाल मिल जाएगा। बाकी और भी ओपन है आपके पास। मैं हमेशा बोलता हूँ गूगल तुम्हारा है, एक बार मैं चैप्टर पढ़ा दूं फिर गूगल तुम्हारा है, तुम सवाल कहीं से पूछो मुझसे।
एक बार मेरे को पढ़ाने दो पहले चैप्टर को ध्यान से। के से पी यहां कंपेयर करना है, के यहां पे पी यहां पे, क्या करेंगे अपन, के से जाएंगे हम एन और एन से आ जाएंगे पी। सिंपल सी बात है, के से और एन और एन से पी। हम जब एन से पी आ रहे हैं ना, उन कंसर्निंग सिंबल को पहले काम करेंगे उस पर, बिकॉज वो क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में जर्नी किया हमने वहां पे, वहां की जो जर्नी है वो अपोजिट डायरेक्शन में है, तो रिवर्स जब करेंगे अपन इसको, यहां पे ग्रेटर इक्वल ग्रेटर इक्वल में आउटपुट क्या होगा, ग्रेटर इक्वल हो जाएगा। और ग्रेटर इक्वल को रिवर्स करेंगे क्या हो जाएगा, ये लेस इक्वल हो जाएगा। देखो less equal less equal equal और लेस इक्वल का आउटपुट क्या होगा, लेस इक्वल होगा। और जब पूरे का आउटपुट लेस इक्वल हो जाएगा, मतलब के से पी का आउटपुट लेस इक्वल होगा, उसी के और पी और के और पी में हम लेस और इक्वल को दो निष्कर्षों में लिख देंगे। अब ये क्या हो जाएगा आपका, इंडिविजुअली तो रॉन्ग है, लेकिन बोलेंगे क्या इसको हम लोग, आइदर और। अब ये लग जाएगा आपका आइदर और। I hope idea is clear, I hope idea is clear this time, I hope you are clear about the conclusions. जल्दी से बताओ, फटाक से ठोको। लेकिन आप एक काम नहीं कर रहे हो, आप 600 नहीं पहुंचाना चाह रहे हो इसको, शायद आप मुझे अपने तरफ से दुखी कर रहे हो, ठीक है। सो ट्राई टू, है ना, कंप्लीट 600 टुडे। आज दो बहुत ही महत्वपूर्ण बात बता रहा हूं मैं आपको। इस दो महत्वपूर्ण बात के लिए ऑफ कोर्स पजल वजल सब करेंगे यार, सब में ऐसे ही बात करेंगे अपन। अभी तो प्रकट हुआ हूं, अभी इससे पहले एसएससी पे था, अभी बैंक पे हूं, अभी एसएससी पे ही पढ़ाऊंगा। एसएससी वाले बच्चे बहुत कंप्लेन कर रहे हैं, सर आप आजकल एसएससी वाले चैनल पे नहीं आ रहे हैं। ऑफ कोर्स आऊंगा यार, एसएससी वाले चैनल पे भी आऊंगा, थोड़ा एक बार लॉकडाउन खत्म हो, ठीक है। <clears throat> तो बातों को सुनते रहोगे, जबरदस्त होगा। अभी अभी कोडेड को भी खेलेंगे, अभी हम जल्दी जल्दी कीजिए ना, बस कोडेड को भी खत्म करेंगे, वैसे उड़ाएंगे अपन, बहुत टाइम है, अपन कोडेड भी कर लेंगे आज। चलिए, अब मैं निष्कर्षों की संख्या बढ़ा दी है। मैंने निष्कर्ष कहां पहुंच गया, मैं चार चार निष्कर्ष दिया हूं ताकि और बढ़िया बेहतर हमारा यहाँ पे डिस्कशन हो पाए और अच्छा तंदुरुस्त डिस्कशन हो जाए और प्रोडक्टिव डिस्कशन हो जाए, ठीक है। चलिए <laughs> चलिए, सभी का एक्सपेक्टेशन है, दुखी आत्मा वाली बात नहीं है। फ्री क्लासेस में हमारे लिए सबसे जो हमारा रिवर्ट होता है ना, जो हमें रिवर्ट मिलता है हमारे मेहनत का, वो सिर्फ आपके लाइव होते हैं। जो जितने बच्चे लाइव होते हैं वो हमें खुशी देते हैं। जैसे आपको खुशी मिलता है ना कि अरे सर क्या मस्त बता दिया सर ने, बस एग्जैक्टली वही वाली बात है। इससे हमें कुछ मॉनेटरी बेनिफिट नहीं है, सोचिएगा इस बात को। आपके यहाँ पे लाइव आने से, जितने बच्चे लाइव आते हैं, जितने ज्यादा ज्यादा बच्चे, उससे हमें कोई मॉनेटरी बेनिफिट नहीं है, बस वो एक आत्मा को ना बड़ी खुशी मिलती है, बस और कोई बात नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> टी से जेड कंपेयर करना हमें क्या करना है, टी से जेड, टी से जेड कंपेयर करना है। टी यहां पे है भाई, जेड यहां पे, बड़ा दूरी है और बड़े बड़े इस बार टुकड़े में बांटा गया है इस बड़े से एक्सप्रेशन को, ठीक है। So now what to do, will try to find out the रास्ता। रास्ता कैसे ढूंढेंगे, तो टी से हम जाएंगे वी, वी से जाएंगे हम एक्स और पहुंचना कहां था जेड, तो हम एक्स से पहुंच जाएंगे जेड। हमने कहा कि कंसर्निंग सिंबल सिर्फ सनी शर्मा का एक सवाल आ रहा है जो बेहद अजीब सा है। सवाल में है कि sir how either or three three symbols are not available in conclusion. मतलब उनका सवाल जो है वो पिछले निष्कर्ष को लेके है, मतलब जो हमने यहाँ पे आइदर लगा दिया। कल के सेशन में हमने आइदर के दो केसेस बताए हैं, केस वन और केस टू। दो केस आइदर और में होते हैं। एक केस तब होता है जब किसी भी स्टेटमेंट का, मान लो greater than or equal to B है और इक्वल टू सी है, मुझसे बर्दाश्त होता नहीं आप जब ऐसा सवाल पूछ देते हो तो। अगर मान लो ऐसे स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट है, हमें मालूम है इस स्टेटमेंट का output greater than or equal to आने वाला है, और इसी ये होता है जब किसी भी स्टेटमेंट का आउटपुट इनडेफिनिट सिंबल में आ जाए, जैसे greater than or equal to, less than or equal to, not equal to, ये तीन सिंबल इनडेफिनिट हैं। अगर ऐसा आउटपुट, फाइनल आउटपुट अगर ऐसा आता है और उन्हीं बातों को हम लोग दो निष्कर्षों में ऐसे टुकड़ों में बांट देते हैं तो ये हो जाता है आपका आइदर और case. I hope idea clear होगा। मैं नाम भूल गया, किसी बच्चे ने जो पूछा था आप एक बार कमेंट कर दीजिएगा, मैं समझ जाऊंगा। शायद संजय या कुछ नाम था आपका, मैं इतने सारे आते हैं तो भूल जाता हूं मैं। ठीक है, तो I think आप समझ गए होंगे आप बात। मैं मूव करता हूं इस सवाल पे वापस, जो सवाल दिया था मैं अभी। ठीक है, तो पहला निष्कर्ष एक बार फटाफट क्या करेंगे, फॉरवर्ड फॉरवर्ड डायरेक्शन वाले पे हाथ नहीं लगाएंगे, पहले हम हाथ लगाएंगे कहां पे, रिवर्स वाले पे। Greater than or equal to, greater than or equal to का कंक्लूजन होगा greater than or equal to, reverse करेंगे यहाँ पे हो जाएगा less than or equal to. Now less than or equal to, less than or equal to and less, output क्या होगा, लेस होगा, दैट मींस करेक्ट है पहला। समझ रहे हैं, ऐसे ही। ठीक है, ठीक है, ठीक है। बंटी सिंह कह रहे हैं सर मेरी जॉब होगी तो आपको बस गिफ्ट करूंगा। बे बस क्यों बे, मतलब बस क्यों गिफ्ट करूं, पहले इसका आंसर तो मैं आगे बढ़ता हूं। यू से वाई <laughs> देख रहे हो, अजीब अजीब शौक पाल रखे लोग, बस गिफ्ट कर रहे हैं। <laughs> यू से वाई कंपेयर करना है, यहाँ पे यू है और वाई कहाँ पे, यहाँ पे, तो यू से वाई कैसे पहुंचे अपन, तो यू से हम जाएंगे एक्स और एक्स से पहुंच जाएंगे वाई। फिर से हम कंसर्निंग सिंबल जहां रिवर्स अपोजिट चला, अपोजिट डायरेक्शन में चले हैं, जहां भी हमने अपोजिट डायरेक्शन में चला है उस कंसर्निंग सिंबल को रिवर्स करेंगे, ग्रेटर इक्वल का हो जाएगा less equal, less equal, less equal और लेस में क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा, ये भी लेस है तो ये भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे कहते हैं एम से एक्स, एम यहां पे, एक्स यहां पे, क्या करेंगे अपन, एम से जाएंगे वी और वी से आगे आएंगे एक्स। अब देखो ये थर्ड निष्कर्ष, थर्ड कंक्लूजन जो है, जो थर्ड कंक्लूजन है ये अपने आप में बेहतरीन कंक्लूजन है। कैसे बेहतरीन है, ये बहुत कुछ सिखाएगा आपको। अगर आप थोड़े समझदार हैं, मेरी तरह नहीं, थोड़े ज्यादा समझदार, मैं तो बकलोल इंसान हूं, लेकिन आप अगर थोड़े समझदार हैं तो एम से वी चलते समय ही आपको रास्ते में नजर आ गया उल्टा साइन, आगे नहीं बढ़ेंगे। इतना कॉन्फिडेंस मुझे चाहिए आपके अंदर, इतना कॉन्फिडेंस। आप एम से वी, आप एम से कहां जाना चाह रहे हैं भाई, एक्स जाना चाह रहे हैं। आप एम से जब वी गए तो रास्ते में दिख गया उल्टा साइन, आगे क्यों बढ़ेंगे भाई, आगे बढ़ के भी क्या कर लोगे। तो यहीं पे क्या हो जाएगा, यहीं पे हो गया जब opposite direction, that means close gate हो गया। यहां पे क्लोज गेट अगर मिल गया है भाई साहब, अगर क्लोज गेट मिल गया दैट मेक्स सेंस कि now we we need two conclusions and both the conclusions having similar uh, elements and All the three symbols. Are we getting, are we getting this thing in two conclusions? Of course we are getting here two, uh, in, uh, third number conclusion and fourth number conclusion में तीनों बातें दिख रही हैं हमें, सॉरी सॉरी तीनों बातें नहीं दिख रही हैं। यहाँ पे ग्रेटर देन और इक्वल टू है तो यहाँ पे दोनों क्या हो जाएंगे, रॉन्ग हो जाएंगे। अगर मान लो यहीं पे m is less than और इक्वल टू x होता तो हम यहाँ पे इसको, इसको क्या कहते हैं, इधर लगा देते। द थिंग इज कि we have started, uh, travelling from m to x। अब m से v तक में ही उल्टा साइन मिल गया हमें। एक्सपेक्टेशन है कि दो निष्कर्षों में तीनों सिंबल चाहिए, दोनों निष्कर्षों के एलिमेंट समान होने चाहिए। लेकिन हम देख रहे हैं कि यार यहाँ पे m से x, यहाँ m से x, पहला तो कंडीशन पास हो गया, दूसरा ही पास है कि इंडिविजुअली गलत है, तीसरा बोलता है कि दोनों मिलकर सेटिस्फाई करने चाहिए। सेटिस्फाई तभी कर पाएगा जब यहाँ पे ग्रेटर और लेस इक्वल होगा। यहाँ पे लेस इक्वल है ही नहीं, यहाँ पे लेस इक्वल है ही नहीं। दैट मीन्स कि हम यहाँ पे क्या कर देंगे, इसको गलत कर देंगे, आइदर नहीं लग पाएगा। वहीं अगर यहाँ पे m is less than और इक्वल टू x होता तो हम आइदर लगा दिए होते। तो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट एंड सेकंड। मूव करते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 पे चलते हैं जल्दी से, बी क्विक बी क्विक। समय हमारे पास अभी है, हम कोडेड करके ही जाएंगे आज। कोडेड को आज उसका कोडेड का पर्दाफाश करेंगे, उसको डिकोड कर देंगे भयंकर, बिना डिकोड किए डिकोड करेंगे, उसका नकाब हटा के उड़ाएंगे उसको। ठीक है, चलिए आइए। सवाल नंबर 12 क्या कह रहा है भाई? सवाल नंबर 12 में पहला जो कंक्लूजन कह रहा है W less than G। W यहां पे है, W से G तक जाना है, W यहां G यहां, देख लो एकदम बिल्कुल मैं यहां तू वहां वाला कंडीशन है, मतलब W यहां G यहां कितना दूरी है। आपको परेशान करने के लिए क्या क्या किया गया है सवाल में, कितने तड़के लगाए गए हैं यहां देखिए। W से G मतलब W से कैसे पहुंचेंगे G भाई, तो W से कहां जाना चाहिए, मतलब W से जाएंगे हम कहां पे, W से हम जाएंगे ऑफकोर्स हम जाएंगे A, क्योंकि कैसे रास्ता ढूंढा हमने, W से A क्यों जाएंगे, बिकॉज हम देख रहे हैं L कनेक्टेड है G से और L A से कनेक्टेड है, तो हम W से A जाएंगे, A से L जाएंगे और L से G आ जाएंगे, बात खत्म, पहुंच गए हम लोग, W से G पहुंच गए, काम खत्म हो गया अपना। अब रिवर्स जहां चले हैं, पहले तो उस सिंबल को क्या करो आप, उन सिंबल को उठाओ और उसको पहले रिवर्स कर लो। जहां हमने अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल किया है, जहां भी हमने अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल किया है, ठीक है ठीक है ठीक है, जहां भी हमने अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल किया है वहां पे हम क्या करेंगे, रिवर्स कर लेंगे। यहां लेस है, दैट मींस कि अब ये हमारा हो गया फॉरवर्ड, अब ये फॉरवर्ड बन चुका है, दैट मींस कि less equal less equal equal and less, output क्या होगा, लेस होगा। यहां लेस है क्या, आउटपुट सही है। बात समझ में आ रही है? ऐसे काम करना है यार, बिल्कुल ऐसे काम करना, इतना ही रफ्तार रखना है, कुछ बड़ा काम नहीं कर रहे अपन। हम ये काम जो डायरेक्शन ऐसे मोड़ रहे हैं, इधर चला रहे हैं, ये एरो जो बना रहा हूं मैं, ये काम आप प्रैक्टिस के तहत अपनी आंखों से कर सकते हो कि भाई साहब अच्छा ठीक है, या फॉरवर्ड फॉरवर्ड, यहाँ बैकवर्ड, बात खत्म। क्योंकि एग्जामिनेशन में मैं नहीं चाहता कि आप स्टेटमेंट को कॉपी करो रफ शीट में, बिकॉज आप वहां वहां पे स्क्रीन पे आप चला तो नहीं सकते पेन या मार्कर, बात समझ रहे हो। आगे बढ़ते हैं, यू से डब्ल्यू ट्रेवल करना है, यू से डब्ल्यू ट्रेवल करना है, यू से डब्ल्यू कैसे ट्रेवल करेंगे भाई, यू से डब्ल्यू, यहां पे यू है और यहां पे डब्ल्यू है, यू से कहां जाना चाहिए हमें, ए जाना चाहिए, और ए से कहां जाएंगे डब्ल्यू, बात खत्म, इतना ही चलेंगे अपन। दोनों ही जर्नी, दोनों ही सेगमेंट में हम बैकवर्ड डायरेक्शन में चल रहे हैं और दोनों के कंसर्निंग सिंबल जो है वो लेस इक्वल है, लेस इक्वल है, दोनों कंपेयर करेंगे, लेस इक्वल पाएंगे, रिवर्स करेंगे ग्रेटर इक्वल पाएंगे, यहां ग्रेटर इक्वल पाएंगे, ये सही हो जाएगा, बात खत्म है। बातों को सुनते रहोगे तो आराम से मजा आएगा, ठीक है। Solve in micro second, of course यही होगा।
यही होगा एग्जैक्टली। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आप यहां स्लो और फास्ट में लगे हो, कुछ कह रहे हैं स्लो, कुछ कह रहे हैं फास्ट, मैं कह रहा हूं सीखो ना यार, एकदम सीखो ना, ईमानदारी सीखते रहो ना। जब टीचर आपको सिखाने के लिए बैठा हुआ है तो क्यों आपस में लड़ रहे हो कि नहीं सर तेज है, कोई कह रहा है नहीं नहीं सर तो स्लो है, कोई कह रहा है नहीं सर तो बहुत तेज चल रहे हैं। अरे आपस में लड़ो मत, आराम से चलो सुकून से। जब एजेंडा, जब टारगेट क्लियर है हमारा और आपका दोनों का सेम कि सीखना है मुझे और हमें सिखाना है, आपको सीखना है, तो बात खत्म है, सीखते रहो आराम से। डी से एन, भाग थोड़ी रहा है कोई यहाँ से, ना मैं भाग रहा हूं ना आप भाग रहे हो। आज जहां तक सीखेंगे वहां से कल कंटिन्यू कर देंगे, सिंपल सी बात है, एकदम सिंपल बात है, है ना। तो थोड़ा दिमाग को क्लियर रखिए और सीखिए। यहाँ पे डी से एन की बात करनी है, डी यहाँ पे और एन यहाँ पे। डी से कहाँ जाएंगे हम लोग, तो डी से हम जाएंगे ए और ए से पहुंच जाएंगे एन। कंसर्न सारे के सारे फॉरवर्ड डायरेक्शन में लेस इक्वल, इक्वल और लेस इक्वल में आउटपुट क्या होगा, लेस इक्वल होगा। यहाँ पे क्या हो गया, ग्रेटर इक्वल हो गया, ये गलत हो गया। ठीक है, मूव करते हैं आगे। ए से एन, पता नहीं आप, हाँ वही वही बात है, सही बात तो है ही ऑफकोर्स, क्योंकि आप, आप बस आराम से पढ़ते रहिए। ठीक है, चलिए ए से एन, इस सवाल के बाद करेंगे अपन कोडेड, तो बर्दाश्त करो थोड़ा सा। ए से एन, ए यहाँ पे एन यहाँ पे, बेहद आसान सवाल है ये। ए से एन में क्या हो जाएगा भाई, लेस इक्वल होगा, यहाँ लेस इक्वल है तो ये सही है, मतलब फर्स्ट सेकंड और फोर्थ यहाँ पे सही है। I hope idea is clear, I hope idea is clear. चलिए, तो इस तरीके से हम without doing much stress, without taking much much stress stress अपन सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। जल्दी से करें क्या, मैं चाहता हूं कि एक बार हम लोग कोडेड का भी सवाल देख लें। ठीक है, एक बार फटाफट इस सवाल को आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको सॉल्व कर लीजिएगा आप, क्योंकि मुझे लगता है कि आप समझ जाओगे आप सवालों को। तो एक बार फटाक से इस सवाल का स्क्रीनशॉट लीजिए, इसको सॉल्व कर लीजिएगा आप। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। <laughs> अनन्या पटनायक, इसीलिए बोल रहा हूं कल का सेशन एक बार देख लीजिएगा, वहां मैंने समझाया है और क्या, क्या होता है आइदर केस, मैंने कल बहुत प्रॉपर्ली समझाया है, तो उसको भी बार समझ लीजिएगा और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा इसे। ठीक है, <clears throat> और मैं चलता हूं रिवर्स सिलोगिज्म की तरफ। ठीक है, आइए जल्दी से, हमारे पास पंद्रह मिनट समय है, इस पंद्रह मिनट समय में हम लोग रिवर्स सिलोगिज्म को उड़ाना शुरू करेंगे, मतलब कि इसको उड़ाएंगे अपन बहुत बढ़िया से। ठीक है, चलिए। <clears throat> जब भी रिवर्स, सॉरी रिवर्स बोल रहा हूं, coded, coded inequality, आप कमेंट्स पढ़ पढ़ के मैं ही पागल हो गया हूं। आपको जब हम coded inequality की बात कर रहे हैं, रिवर्स सिलोगिज्म में कोई शायद आ गया था आपकी तरफ से कमेंट, उसमें <clears throat> लिखा था रिवर्स सिलोगिज्म नहीं पढ़ाया आपने, पढ़ लेंगे यार, रिवर्स सिलोगिज्म आता ही नहीं है, पढ़ लेंगे कभी भी, अभी भाग नहीं रहा हूं ना मैं, भाग रहा हूं ना कोई भाग रहा है। ठीक है, <laughs> ठीक है, आओ देखो इधर। सो coded inequality की जब बातें होंगी ना तो कुछ नहीं करना आपको, यहां पे इस तरह से हमेशा एक इंस्ट्रक्शन, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा। ठीक है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा और उस इंस्ट्रक्शन को अपन क्या करेंगे, इस मैजिक बॉक्स में फिट करने की कोशिश करेंगे। अगर आपसे पूछा जाए कि ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में क्या होता है, तो I think आपको मालूम है कि ग्रेटर होता है।
ग्रेटर इक्वल और इक्वल में क्या होता है, तो आपको मालूम है कि यहाँ ग्रेटर देन और इक्वल टू होता है। ग्रेटर और इक्वल में क्या होता है, तो ग्रेटर होता है। इस तरह के सिमिलरली आपको सब मालूम है कि मैजिक बॉक्स में जो पांच सिंबल्स प्लेस किए गए हैं उन पांच सिंबल में किसके कॉम्बिनेशन में क्या आउटपुट होता है। I hope idea is clear. So now will try to fix this thing. जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ए पी स्टार क्यू का मतलब है P is not greater than Q. अगर कोई चीज बड़ी नहीं है तो बचा क्या आपका, लेस और इक्वल। दैट मींस मैंने कहा था ना, सिमिलरली सबसे पहले यहाँ पे तीन ही बातें हैं दुनिया में, सबसे पहले तीन सिंबल आई थी जो डेफिनेट सिंबल आपके सामने है, ग्रेटर, इक्वल एंड लेस। यही तीन सिंबल हैं, इसी से बाकी दुनिया में सारे सिंबल और पैदा हुए। तो मैं क्या करता हूं, इस मैजिक बॉक्स में, मैं इस मैजिक बॉक्स में इन सिंबल्स को फिट करने की कोशिश करता हूं। जैसे यहां पे बोला गया पी स्टार क्यू, और हमें मालूम है कि P is not greater than Q बोला गया इसका मतलब, और नॉट ग्रेटर का मतलब क्या है, लेस और इक्वल। अगर यहां पे अब लेस इक्वल का प्लेस कौन सा है यहां पे, तो हम क्या कर देंगे, इस स्टार को उठाएंगे और स्टार को यहां सेट कर देंगे। बात समझिएगा बहुत ध्यान से, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ, पी डॉलर क्यू का मतलब है P is not smaller than Q, smaller नहीं होगा तो क्या होगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू होगा। दैट मींस डॉलर को अपन यहां पे रख देंगे। P at the rate Q का मतलब है P is neither smaller nor greater, ना ही स्मॉलर है ना ही ग्रेटर है, मतलब कि ना ही बड़ा होगा ना ही छोटा होगा। दैट मींस कि एट द रेट का मतलब क्या हो जाएगा, यहां पे आ जाएगा इज इक्वल टू होगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा, is equal to. P percent Q का मतलब है ना ही ग्रेटर है ना ही इक्वल है, ना बड़ा है और ना ही छोटा है, मतलब बराबर है। दैट मींस क्या हो जाएगा, छोटा। दैट मींस हम क्या करेंगे, परसेंटेज को यहां लेके आ जाएंगे, और जो रेस्ट बच गया पांचवा, ऑफ कोर्स अल्टीमेटली वो बच खाली स्थान पे आ जाएगा अपने आप। ये सिनेरियो है, ये तरीका होगा आपका, ठीक है ठीक है, ये तरीका होगा। अब क्या होगा, अगर आपसे पूछा जाए कि भाई एक बात बताओ कॉपीराइट और डॉलर में क्या होगा, तो आराम से आप कह सकते हो कॉपीराइट होगा। इसको आप ढक भी दो, अगर मान लो मैंने क्या किया, मैंने अगर इसको यहां लगा दिया, यही बात मैंने यहां पे रखा हुआ है आपके लिए, ठीक है। मतलब आपसे पूछा जाए कॉपीराइट और डॉलर में क्या होगा, तो आप बोल सकते हो सर कॉपीराइट होगा। डॉलर और एट द रेट में क्या होगा, तो ऑफकोर्स आप कह सकते हो डॉलर होगा। एट द रेट और स्टार में क्या होगा, तो स्टार होगा। एट द रेट स्टार में क्या होगा, स्टार होगा। एट द रेट और परसेंटेज में क्या होगा, परसेंटेज होगा। स्टार परसेंटेज में क्या होगा, परसेंटेज हो जाएगा। कॉपीराइट परसेंटेज में क्या होगा, सीएनडी हो जाएगा। डॉलर स्टार में क्या हो जाएगा, सीएनडी हो जाएगा। डॉलर परसेंटेज में क्या हो जाएगा, सीएनडी हो जाएगा। कॉपीराइट स्टार में क्या होगा, सीएनडी हो जाएगा। बात बढ़िया, बात समझ में आ गई, एकदम बढ़िया बात, ठीक है, एकदम क्लियर बात है, कुछ भी नहीं करना है इसमें, सिर्फ इस मैजिक बॉक्स का ख्याल रखना है। आप बहुत आराम से सवाल को सॉल्व करेंगे। चलते हैं हम लोग कोडेड के सवाल पे, फटाफट से देखते हैं, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। चलो बहुत ध्यान से सुकून से देखना, बहुत सुकून से देखना। यहाँ पे हमने क्या किया, एक सवाल रखा है आपके सामने जो कि कोडेड वर्जन में है, और किसका मतलब क्या है, हमने इस इसमें जो पूरी इंस्ट्रक्शन है मैंने इसमें कैद कर दिया है। अगर आप ध्यान से सुनोगे देखोगे तो सब बातें समझ में आएंगी, अदरवाइज नहीं समझ में आएंगी, ठीक है। क्या रिपीट करना है, कुछ रिपीट नहीं करूंगा, जब बोलता हूं तो कमेंट कर रहे होते हो, sorry I can not repeat now, I don't have that much time right now मैं रिपीट कर पाऊं। मेरे पास दस मिनट समय और दस मिनट में पढ़ा सकता हूं आपको।
ठीक है, हाँ, जो ध्यान से सुन रहे हैं, अब आपको रिपीट करवाना तो आप उस पॉइंट पे जाके वापस प्ले कर लीजिएगा जब सेशन खत्म हो जाए। जब सेशन खत्म हो जाए तो आप उस जगह पे जाके फिर से प्ले कर सकते हैं, आराम से सुनिएगा फिर क्या बोला मैंने। मैजिक बॉक्स में जब हमेशा जब मैजिक बॉक्स समझा रहा था मैं आपको, तो मैंने कहा कि भाई इसमें जो सिंबल मैं प्लेस कर रहा हूं इसका ये जगह जो ग्रेटर है ना, तो ग्रेटर का जगह खानदानी जगह हो गया। इसकी इसकी इस, ये जो जगह है टॉप हैंड टॉप आपका right left hand side, top left hand side जो जगह हुआ ग्रेटर का ही हुआ, दुनिया में कोई और यहां नहीं रखा जा सकता है। ये जगह हमेशा के लिए ग्रेटर देन और इक्वल टू का रहेगा, ये जगह हमेशा के लिए लेस का रहेगा, ये जगह हमेशा लेस देन और इक्वल टू का रहेगा, और ये जगह हमेशा फिक्स रहेगा इज इक्वल टू का। जब हर एक सिंबल का प्लेस फिक्स रहेगा तो हम कंपैरिजन करके आउटपुट तो बहुत आराम से निकाल ही सकते हैं। ठीक है, मतलब यहां से हम कह सकते हैं ना भाई ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में जब ग्रेटर होता है तो वैसे हम कह सकते हैं कॉपीराइट और डॉलर में क्या होगा, कॉपीराइट ही होगा। अब कभी भी सिंबल अगर चेंज भी हुआ तो हमें मालूम रहेगा कि इस जगह पे तो हमेशा मैं यही ग्रेटर ही रखा करता हूं। जिस सिंबल का मतलब ग्रेटर होता है उसको यहां प्लेस कर दिया करते हैं, जिस सिंबल का मतलब ग्रेटर देन और इक्वल टू होता है उसको यहां प्लेस करते हैं। तो इसका मतलब साफ है कि इन दोनों का कंपेरिजन हमेशा यही होगा। I hope idea is clear. आइए देखते हैं, तो फटाफट से सवाल को सॉल्व करते हैं। <clears throat> देखते हैं सवाल क्या कह रहा है। फिलहाल बहुत सिंपल स्टेटमेंट यहां रखा हूं, ठीक है। L से T है, टारगेट क्या है, B से L। B कहां पे है भाई, यहां पे। L कहां पे है, ऑफ कोर्स L यहां पे है, तो घबराना बिल्कुल नहीं है। B यहां पे है और L यहां पे है। तो B से T जाएंगे और T से, अभी जादू आपको नजर आएगा। आप जो बहुत लोग इधर उधर की बातें कर रहे हो ना, अभी जादू जब नजर आएगा तो सब समझ में आ जाएगा कैसे जादू होता है। B से T और T से L दोनों ही जगह पे कंसर्निंग हमने जर्नी कैसे किया, बैकवर्ड डायरेक्शन में। दोनों ही, जब B से हम L की जर्नी कर रहे थे, डायरेक्शन ऑफ जर्नी क्या था हमारा, बैकवर्ड डायरेक्शन। हमने सीखा है कि बैकवर्ड डायरेक्शन में जब जर्नी करेंगे कंसर्निंग सिंबल को रिवर्स कर देंगे। अब डॉलर और एट द रेट को देखेंगे, डॉलर यहां पे, एट द रेट यहां पे, दोनों का आउटपुट पहले हम जब दोनों कंपेरेबल हैं, दोनों जब कंपेरेबल हैं तो दोनों की हम आउटपुट निकाल लेंगे। डॉलर एट द रेट में आउटपुट क्या होता है, डॉलर होता है, इसका रिवर्स कर देंगे कि क्या होता है, स्टार होता है, यहाँ पे परसेंटेज है तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग। बात समझ में आ रही है, बात समझ में आ रही है। अब देखिए <clears throat> ठीक है, हमने देखा कि भाई साहब आउटपुट तो आ रही है, आउटपुट क्या होनी चाहिए, of course less than और इक्वल टू होना चाहिए। और यहां बी और एल यहां भी दिखा, बी और एल यहां भी दिखा। एट द रेट का मतलब क्या था, इक्वल टू, मतलब यहां पे परसेंटेज है, यहां पे लेस है, लेस और इक्वल टू इसका आउटपुट है। आउटपुट आया था लेस देन और इक्वल टू, यहां इक्वल टू और लेस यहां दिया हुआ है, लेस और इक्वल टू, दैट मींस कि आपका ये दोनों क्या हो जाएगा, आइदर लग जाएगा यहां पे, ठीक है, आइदर और लग गया। यू से टी की बात कर लेते हैं। यू कहां पे है, यहां पे। यू से कहां जाएंगे हम, आर, आर से कहां जाएंगे बी, और बी से आ जाएंगे टी। अब देखिए बहुत मजा आने वाला है, इसको ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अब देखिए यहां पे copyright percentage and dollar, copyright percentage and dollar. हमने कहा कि भाई वर्टिकल कॉम्बिनेशन जब भी नजर आएगा ना, वर्टिकल कॉम्बिनेशन अगर आपने मैजिक बॉक्स में सही सही सिंबल का सही सही जगह पे इस्तेमाल रख दिया आपने, प्रॉपर्ली प्लेस कर दिया है, तो ये क्लियर रहिएगा कि कभी भी वहां पे हम गलती नहीं हो सकती हम लोगों की। अब वर्टिकल कॉम्बिनेशन के बारे में मैंने बताया, जब भी वर्टिकल कॉम्बिनेशन ऑफ सिंबल नजर आएंगे आपको तो समझ जाइएगा कि वहां पे हमारा जो आउटपुट होगा वो आइदर में ही होगा। और यहाँ पे यू और टी का, यू और टी का जो कंक्लूजन है वो अकेला पाया गया, अकेला कुछ कर नहीं सकता, दैट मीन्स ये रॉन्ग हो जाएगा। आंसर जो होगा यहाँ पे वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, जिसमें कहा गया आइदर वन और two is true, that's it. I hope idea is clear. ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए ना, एक और निष्कर्ष लिख के समझते हैं, और मैं मैजिक बॉक्स यहाँ ही बना रखा हूँ आपके लिए, तकलीफ बिल्कुल नहीं होने दूंगा, बस ध्यान सुनते रहना बातों को। हमें क्या करना है, एल से जेड कंपेयर करना है। ये रहा एल और ये रहा आपका जेड, तो हम क्या करेंगे, हम एल से सी आएंगे, सी से हम एक्स आएंगे और एक्स से जेड पहुंच जाएंगे। कोई तकलीफ नहीं हुई, पूरा रास्ता जो है एक ही डायरेक्शन में रहा। हम क्या करेंगे, कंसर्निंग सिंबल्स को निकालेंगे यहां से, स्टार, चूंकि सबका डायरेक्शन सेम है तो तीनों सिंबल्स को निकाल के, अब सुनना इस बात को क्या बोल रहा हूं मैं, चूंकि पूरे जर्नी में डायरेक्शन सेम है अगर, तो कंसर्निंग सिंबल्स को निकाल के कंपेयर कर लेंगे, और कंपैरिजन करने के बाद देखेंगे अगर कंपैरिजन हो पा रहा है तो जो आउटपुट आएगा उसको रिवर्स कर लेंगे। Percentage at the rate and star, percentage at the rate and star, इन तीनों का आउटपुट क्या आएगा, ऑफ कोर्स परसेंटेज आएगा। इसको रिवर्स करेंगे क्या हो जाएगा, रिवर्स क्यों करेंगे, बिकॉज ये बैकवर्ड डायरेक्शन का आउटपुट है, रिवर्स करेंगे कॉपीराइट हो जाएगा ऊपर वाला, इसका रिवर्स ये हो जाएगा, इसका रिवर्स ये हो जाएगा। परसेंटेज का रिवर्स क्या है, ऑफ कोर्स लेस का रिवर्स क्या है, ग्रेटर ग्रेटर यहाँ पे है, दैट मींस कॉपीराइट क्या होगा, सही होगा, पहला बिल्कुल सही है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल टफ नहीं है, इसलिए बोलता हूं जब बातें जब समझा रहा होता हूं समझो ध्यान से, हमेशा हलवा थोड़ी मिलेगा, ठीक है, अभी समझते रहो बस, लेकिन हाँ, तब तक समझाएंगे जब तक आप कंफर्टेबल नहीं हो जाते, बस बातों को सुनते रहना। एक बार आज की वीडियो को मैं कहूंगा कि रिपीट वर्जन में एक बार रिपीट करके एक सेशन खत्म होने के बाद फिर से देख लीजिएगा, ताकि आपको तकलीफ थोड़ा कम हो, ठीक है। क्योंकि मैं सारी बातें बोला हूं जो चाहिए, जो सवाल को सॉल्व करने के लिए जो चाहिए, जो भी बातें, जो भी लॉजिक चाहिए, वो सारी बातें मैंने हर सवाल को सॉल्व करते समय बोला जरूर है। आप ध्यान से सुने ना सुने वो आपके ऊपर है, ठीक है। अगला देखिए, सी से जेड की बात करनी है, सी यहां पे है और जेड यहां पे है, तो सी से हमने चला एक्स और एक्स से चले हम लोग जेड। एट द रेट और स्टार में क्या होगा, एट द रेट और स्टार में क्या होगा, ऑफ कोर्स स्टार होगा, और हम बैकवर्ड डायरेक्शन की में जर्नी की है तो रिवर्स कर लेंगे, क्या होगा, डॉलर, तो यहां डॉलर भी क्या होगा, सही है, बिकॉज यहां डॉलर दिख रहा है। दूसरा भी सही है। तीसरा देखते हैं, हमें इस बार जेड से टी तक की यात्रा करनी है। जेड से टी का मतलब है कि जेड से एक्स चलो, एक्स से सी चलो, सी से एल चलो और एल से फिर टी पहुंच जाओ। दैट मीन्स कि सारे पूरा का पूरा जर्नी किया हमने, सारे के सारे कंसर्निंग सिंबल का इस्तेमाल किया हमने यहाँ पे। दैट मीन्स कि star at the rate percentage and dollar, star at the rate percentage and dollar. जैसे ही कॉम्बिनेशन वर्टिकल कॉम्बिनेशन हो गया डायगोनल सिंबल्स का, मतलब आउटपुट जो होगा अकेले सही नहीं हो सकता। दैट मीन्स आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, सिर्फ पहला और दूसरा सही है। ठीक है, सिर्फ पहला और दूसरा सही है। मजाक मजाक में ऐसा ही आंसर करते हैं, चाहे वो कोडेड हो या नॉन कोडेड। आप सुनना चाहोगे, आप समझना चाहोगे तो समझ जाओगे। सिर्फ सारी बातें जो मैंने बताई आपको सवाल सॉल्व करने से पहले, उन्हीं सारी बातों का इस्तेमाल करके मैं सवाल को सॉल्व कर रहा हूं, तो आप भी कर सकते हैं। एक सवाल और मेरे अलावा एग्जाम्पल के तौर पर अगला सवाल जल्दी से कर रहा हूं बिकॉज आखिरी सवाल होगा आज के सेशन का ये वाला, तो प्लीज ध्यान से सुनिएगा।
एल से जेड कैसे सही हुआ? आंचल यादव कह रहे हैं, अचल यादव, अचल यादव जी ध्यान से देखिए, यहाँ पे मैं एक बार रिपीट करता रहा हूं आपके लिए, पहला कैसे सही हो गया, इसी बोलता हूं ध्यान से सुनिए, बाकी फालतू कमेंट में मत फंसिए, वरना क्या होता है ना, जब वक्त रहता है तो इंसान को समझ नहीं आता और जब समझ आता है तब तक वक्त ही नहीं रहता है। तो ये ऐसा ना हो जाए आपके साथ या किसी और के साथ भी, तो इस बात का ख्याल रखिए, जब समझा रहा हूं तो प्यार से समझिए। एल से जेड की यात्रा करनी है, हम क्या कर रहे हैं, एल से सी पहुंच रहे हैं, सी से हम एक्स पहुंचे, फिर एक्स से हम जेड पहुंचे। पूरी यात्रा हमारे विपरीत दिशा में हुई है, इसका मतलब है कि जो कंसर्निंग सिंबल्स होंगे उनको निकाल के कंपैरिजन कर लेंगे और जो आउटपुट आएगी ना फाइनल उसको रिवर्स करेंगे, क्योंकि हमारी डायरेक्शन ऑफ जो जर्नी रही है वो अपोजिट रही है। तो दैट मीन्स परसेंटेज है, एट द रेट है और स्टार है, ये तीन कंसर्निंग सिंबल, मतलब कि उन रास्ते में हमें ये तीन सिंबल मिले। कंसर्निंग सिंबल का मतलब क्या हो गया, जहां जहां हम गए उनके बीच में ये सब सिंबल मिले हमें। तो इन यात्रा में हमें ये तीन सिंबल प्राप्त हुए, मतलब कि परसेंटेज, एट द रेट और स्टार। तो परसेंटेज, एट द रेट और स्टार, ये तीनों सिंबल का जो आउटपुट फाइनल होता है वो होता है परसेंटेज। और परसेंटेज अगर यहाँ पे फाइनल आउटपुट है और चूंकि हमारा डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट जो रहा है बैकवर्ड रहा है, तो जो फाइनल आउटपुट आएगा उसका रिवर्स कर लेंगे हम। रिवर्स क्या हो जाएगा, कॉपीराइट। चूंकि ये परसेंटेज का मतलब होता है लेस और इसका मतलब होता है ग्रेटर। लेस का जो रिवर्स होता है वो क्या होता है, ग्रेटर होता है। ग्रेटर को यहाँ क्या कह रहे हैं हम, कॉपीराइट कह रहे हैं। यहाँ पे क्या पाया जा रहा है, कॉपीराइट, मतलब ये सही है। आई होप आप समझ में आ गया होगा। अचल ठीक है, अब मैं फिर से बी कंक्लूजन फिर ए कंक्लूजन नहीं करता रहूंगा, एक बार आप रिवाइज कर लीजिएगा प्लीज। एक और सवाल करते हैं ना, ठीक है, अगर समझदार है तो बहुत मजा आ रहा होगा समझने में आपको, ठीक है। हाँ जी, परसेंटेज और स्टार अपोजिट है तो रॉन्ग है, परसेंटेज और स्टार, अरे परसेंटेज और स्टार अपोजिट नहीं है यार, आपको मैजिक बॉक्स याद ही नहीं है। इसका मतलब ये ग्रेटर है, ये ग्रेटर इक्वल है, ये लेस है, ये लेस इक्वल है, ये दोनों सिमिलर होता है ना, इसका आउटपुट ये होता है। This is the difference between paid class and YouTube class. चलो आगे बढ़ो, आप बीच में आओगे फिर दिक्कत होता ही होता है। एक्स से डब्ल्यू, एक्स यहां पे है एंड डब्ल्यू यहां पे है, एक्स से एस एंड एस से डब्ल्यू, दैट मींस की पूरी जर्नी हमारी बैकवर्ड डायरेक्शन में हुई है। कंसर्निंग सिंबल को उठाएंगे और क्या करेंगे हम वहां से कंपेयर कर लेंगे। डॉलर कॉपीराइट, डॉलर और कॉपीराइट में क्या हो जाएगा भाई, कॉपीराइट होगा, लेकिन हम चूंकि इसमें हमारी पूरी जर्नी जो हुई है बैकवर्ड डायरेक्शन में हुई, तो जो फाइनल आउटपुट आएगा उसका रिवर्स कर लेंगे, परसेंटेज यहां परसेंटेज सही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मैं एक ही बात कहूंगा, सिंबल लगाऊंगा नहीं मैं, मैंने चाहता कि आप भी सिंबल लगाओ, तकलीफ क्यों बढ़ा रहे हो अपनी। यू से डब्ल्यू, यू से डब्ल्यू मतलब यू यहां पे है, डब्ल्यू यहां पे है, तो यू से वी चले जाओ और वी से डब्ल्यू चले जाओ। फॉरवर्ड डायरेक्शन में पूरी जर्नी है, परसेंटेज स्टार में कंपैरिजन है, परसेंटेज स्टार में क्या होता है, परसेंटेज होता है, यहाँ परसेंटेज है, ये भी सही है। वी से हमें क्या करना है, एक्स कंपेयर करना है। वी कहां पे है भाई, यहां पे, एक्स कहां पे, यहां पे, तो वी से हम जाएंगे डब्ल्यू, डब्ल्यू से जाएंगे एस और एस जाएंगे एक्स। कंसर्निंग सिंबल क्या है, स्टार कॉपीराइट और dollar, star copyright dollar, star copyright और डॉलर, मतलब ये जैसे ही हमारे पास डायगोनल कॉम्बिनेशन आ गया, ये क्या हो जाएगा, wrong. That means only first and second is true, that means option number, मतलब option number C is correct. ठीक है, I hope idea is clear, I hope idea is clear, I hope idea is hundred percent clear now. Option number C is the correct answer. ठीक है यार, किसी को ब्लॉक नहीं करना, बोलो ना क्या बोलोगे, बोलो जाओ।
<laughs> अपनी बुद्धि का परिचय ना दें, आराम से समझें प्यार प्यार को। हाँ चलो बहुत बढ़िया। मतलब आ, <clears throat> अभी और भी पुख्ता करना है हमें इसे, टेंशन मत लीजिएगा, अभी और भी पुख्ता करना है। मैं यही मैं खुद ही कह रहा हूं कि अभी मैं जानता हूं कि आप बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं हुए होंगे, क्योंकि ऑफकोर्स हमने अभी इतना आपको चीजें नहीं बताई हैं कि आप स्ट्रांग हो जाएंगे, हमने इतना प्रैक्टिस नहीं किया है। ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। सो करना क्या है सुनो, अभी क्या करना, जिन लोगों को तकलीफ है मैं उसका सॉल्यूशन दे रहा हूं, कुछ मत करना, आप एक बार रिवाइज कर लेना इस वीडियो को, बिकॉज ऑफ कोर्स बहुत अच्छी अच्छी बातें करी गई हैं आज के सेशन में, बहुत सारी स्ट्रॉन्ग बातें करी गई हैं। हो सकता है कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो कई बार एक बार में बहुत लोगों को समझ नहीं आती, और ये समझ लेना कि ये तरीका बताया गया है ये अपने आप में बहुत भयंकर अचूक दवा है और बहुत यूनिक तरीका है और बहुत रफ्तार वाला तरीका है। मतलब इस तरीके को अगर आपने पचा लिया ना, वैसे होता है ना बहुत सारे लोगों को दूध नहीं पचता, दूध बहुत अच्छा चीज है लेकिन बहुत सारे लोगों को दूध नहीं पचता, जबकि दूध जो है एक अमृत के समान चीज है, दूध नहीं पचता लोगों को, वही वाली बात है। एकदम स्ट्रांग चीज है, पचा ले गए, समझ ले गए, तो फिर आप बाकी दुनिया से जरूर अलग रहेंगे, इस बात का ख्याल रखिएगा। जबरदस्त अप्रोच है। अगर मुझे भी ओपन गेट क्लोज गेट करना है या फिर कोई और अप्रोच जो दुनिया में चल रही है वही करना होता तो कोई बात ही नहीं था। ठीक है, सो मैं थोड़ा सा डिफरेंट कर रहा हूं आपके लिए, थोड़ा सा आप उसको पचा लीजिए, एक बार रिवाइज कर लीजिए। और ये बच्चे जो इसको ऑफलाइन देखेंगे, मतलब लाइव सेशन में नहीं देख पा रहे हैं, उनको भी ये कहूंगा जहां तकलीफ हो रही है उन बातों को दोबारा सुनिए, एक बार समझिए, दोबारा पूरे प्ले करके पूरा लेक्चर को सुन लीजिए, जबरदस्त मजा आएगा आपको, बहुत कुछ सीखने मिलेगा और थोड़ा सा अलग सीखने मिलेगा, इस बात की गारंटी है। ठीक है, कल भी हम कहीं ना कहीं दोनों ही तरह के सवाल को रिवाइज करेंगे और साथ में कुछ सिंबल चेंज करके भी देखेंगे। तो कल सिर्फ सवाल ही सॉल्व करना है हमें, तो एक सेट ऑफ सवाल मैं लूंगा सिंपल इनइक्वलिटी का, एक सेट ऑफ सवाल मैं लूंगा कोडेड का भी, और फिर एक दो सेट में लूंगा आपके ग्रेटर देन और इक्वल टू के सवालों को। मतलब कि इस तरह के सवालों को, इस तरह के सिंबल्स का इस्तेमाल करके कैसे सवाल को सॉल्व किया जा सकता है, अगर ऐसे सिंबल प्रकट हो गए हमारे सामने तो क्या करेंगे, उसकी चर्चा भी कल होगी कल की क्लास में। ठीक है, सो कन्वर्टेड सिंबल्स के आधार पर बातें होंगी, कोडेड की बातें भी होंगी और सिंपल इनइक्वलिटी के सवालों पर भी चर्चा रहेगी। सो आई होप, कोई बात नहीं महेश कुमार, इट्स ओके। <laughs> प्लेलिस्ट बना हुआ है, प्लेलिस्ट आपको कुछ नहीं करना, प्लेलिस्ट आपको बना हुआ है, कहाँ पे प्लेलिस्ट बना हुआ है आपके foundation batch के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, आपको वहां पे सारे सारे लेक्चर इससे प्रीवियस लेक्चर भी नजर आ जाएंगे, तो कुछ नहीं करना आपको। ठीक है, ओके। एक बार प्लीज एक रिक्वेस्ट है कि आप एक काम जरूर करना कि आप सेशन के बाद एक बार जरूर कमेंट करना कि क्लास कैसी लगी, अच्छी लगी वो भी, और जिनको बुरी लगी वो भी बता सकते हैं, क्या नाम है उनका, जिनका भी नाम है रोहित, रोहित यावले जी, आपको बुरा लगा है तो क्यों बुरा लगा इस बात का जरूर पुष्टि करें, बताएं क्यों बुरा लगा आपको। मैं इंतजार रखूंगा आपका और बाकी लोगों का भी कि आप एक अच्छा जरूर कमेंट करेंगे आपको अच्छा समझ में आया। तो मिलते हैं कल इसी जोश के साथ, इससे ज्यादा जुनून के साथ। और जुनून तगड़ा होना चाहिए, समझने की जो टेंडेंसी होनी चाहिए वो तगड़ी होनी चाहिए, समझेंगे हम लोग, क्योंकि मेरा मकसद भी साफ है, आपका मकसद भी साफ है। मेरा साफ है ये कि मेरे को सिखाना है आपको जबरदस्त तरीके से, सबसे अलग, सबसे जबरदस्त, सबसे तेज, और आपको भी सीखना है इस तरीके से। बात खत्म है, बाकी सब अपने आप हो जाएगा। धन्यवाद, मिलते हैं कल ठीक ग्यारह बजे, और अपन इस यहीं तक बात करेंगे आज, और कल मिलेंगे अपन ठीक ग्यारह बजे। और।
यार मुझे मैथ्स बिल्कुल समझ में नहीं आती है। यार घर पे तो क्वेश्चन बन जाते हैं, लेकिन पेपर में क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं हो पाते हैं मैथ्स के। यार मैथ्स बहुत टफ है। ऐसे कई सवाल आपने सुने होंगे। इन सभी सवालों का जवाब ये है, लैक ऑफ बेसिक कॉन्सेप्ट। चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, या आप टेट की तैयारी कर रहे हो, या आप स्टेट लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, या आप फोर्थ क्लास में हो या फिफ्थ क्लास में हो या टेंथ क्लास में हो, किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे हो, हर जगह मैथ्स जरूरी हो जाता है। चाहे आप आईएएस का पेपर दे रहे हो, चाहे आप प्यून का पेपर दे रहे हो, हर एग्जाम में कहीं ना कहीं मैथ्स इंपॉर्टेंट है। और मैथ्स को सही करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? आपका बेसिक कॉन्सेप्ट का क्लियरेंस। तो आपके बेसिक कॉन्सेप्ट को सही करने के लिए, जो आपका मैथ्स का एक डर है, उस डर को भगाने के लिए मैं लेके आ रहा हूँ रात में आठ से नौ let's play with maths, only on Adda247. यार मुझे मैथ्स बिल्कुल समझ में नहीं आती है। यार घर पे तो क्वेश्चन बन जाते हैं, लेकिन पेपर में क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं हो पाते हैं मैथ्स के। यार मैथ्स बहुत टफ है। ऐसे कई सवाल आपने सुने होंगे।